नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब चैनल पे। और हम लोग आज बात करने वाले हैं मनी एंड इन्फ्लेशन के बारे में, यानी कि मुद्रा और मुद्रा स्फीति के बारे में। देखिए, मुद्रा स्फीति बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बड़ा हॉट टॉपिक है और शायद ही कोई ऐसा एग्जाम है जहां से मुद्रा स्फीति से डायरेक्टली इनडायरेक्टली कोई ना कोई क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके ऊपर में एक नया क्वेश्चन हर एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं कभी ना कभी। तो इसको हम आज कवर करने वाले हैं। इससे पहले जितने भी लेक्चर है उसको आप एक बार देख लीजिएगा अच्छे से, अगर अगर नहीं देखे हैं तो, और अगर आप देखे हैं तो फिर आप उसके ऊपर में क्वेश्चन जरूर लगाएं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जरूर लगाएं, क्योंकि पीछे के क्वेश्चन लगाना बहुत ज़रूरी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अगर आप नहीं लगाएंगे तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। मैं बार बार इस बात को बताता हूँ, आज भी इस बात को बता रहा हूँ। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर लगाना सबसे ज़्यादा जरूरी है, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और previous year question paper Kiran publication के आते हैं, एसएससी के, सॉरी घटना चक्र के आते हैं, तो ये सारे पब्लिकेशंस के आते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। उठाइए और लगा जाइए, कोई परेशानी उसमें आपको होना नहीं चाहिए। और भी तीसरे चौथे पांचवें पब्लिकेशंस हैं, ये दो एस्टेब्लिश्ड है जिस पे ज़्यादा बिलीव रहता है स्टूडेंट्स का, और मैं एक स्टूडेंट के रूप में इसको आपको बता रहा हूँ, टीचर के रूप में तो हम आपको पढ़ाएंगे, ठीक है। चलिए, तो हम लोग बात करते हैं थोड़ा सा मुद्रा के बारे में और एग्जाम का क्वेश्चन यहाँ से थोड़ा सा निकालते हैं हम लोग। सबसे पहले मुद्रा होता क्या है या मुद्रा क्या है, इसके बारे में हम थोड़ा सा बात करते हैं कि मुद्रा क्या है। तो देखो, मुद्रा जो है ना एक आ, साधन है। साधन है किस बात का? एक्सचेंज का, विनिमय का साधन है, विनिमय का। अगर इसको हम और अच्छे तरीके से समझे तो आपने इतिहास हमसे पढ़ लिया है। देखिए इतिहास कितना जरूरी है इसको आप समझिए। इतिहास आपने पढ़ा है और उस दौर में जब आपने वैदिक एज की बात की थी तो वहाँ पे मुद्रा जैसी चीज़ें दिखाई नहीं पड़ती है, लेकिन जब वैदिक एज में, लेकिन गाय एक इंपॉर्टेंट साधन है, तो कहीं ना कहीं गाय को धन का एक प्रमुख, एक, एक संपत्ति का प्रमुख साधन माना गया। फिर जैसे ही महाजनपद काल की तरफ हम शिफ्ट होते हैं तो पहली बार मुद्रा की हमें दिखाई पड़ता है, पहली बार फर्स्ट टाइम मुद्रा हमें समझ में आता है। और वो मुद्रा जो महाजनपद काल का होता है, जिसे हम बुद्ध काल भी कह लेते हैं कि बुद्ध काल में सबसे पहले मुद्रा की शुरुआत होती है, तो वो आहत मुद्रा कहलाती है। पंच मार्क्ड क्वाइंस, पंच मार्क्ड मतलब कि सांचे में ढाल करके और राजा या फिर जो भी है वो अपना एक स्टैंप उसके ऊपर लगा दिया, तो उसी को बोलते हैं पंच मार्क्ड क्वाइंस, ठीक है ना। तो ये सबसे पहले हमें महाजनपद काल में यानी कि बौद्धों के काल में हमें समझ में आता है या इतिहास के रूप में इसको देखा जाता है। और एग्जाम का ये क्वेश्चन बना है, तो प्लीज अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि सबसे पहले मुद्रा का प्रमाण कब मिला है या किस काल में मिला है, तो ऑप्शन में अगर बुद्ध काल हो तो बुद्ध काल को टिक कर लीजिएगा, महाजनपद काल हो तो महाजनपद काल को टिक कर लीजिएगा। मैक्सिमम पॉइंट है बुद्ध काल ऑप्शन में आपका होगा। तो इसका मतलब ये इतिहास का क्वेश्चन हो जाता है, लेकिन ये क्वेश्चन आपके मुद्रा यानी इकोनॉमी का भी हो जाता है।
और वहां से जो मुद्रा का डेवलपमेंट हुआ, यानी कि अगर मैं यहाँ पे आपको थोड़ा सा कर दूं कि महाजनपद काल से, महाजनपद काल से जो मुद्रा का डेवलपमेंट शुरू हुआ वो आज तक आते आते हम डिजिटल करेंसी तक आ गए हैं, यानी कि बिटकॉइन तक आ गए हैं, डिजिटल करेंसी। ठीक है, महाजनपद में कौन सा मुद्रा था? आहत मुद्रा, आहत मुद्रा था, आहत मुद्रा। और यहाँ पे हम डिजिटल करेंसी तक आ गए हैं। तो ये डेवलपमेंट ऑफ मनी है या डेवलपमेंट ऑफ करेंसी है, जिसको हम कह सकते हैं कि इस तरीके से डेवलप होकर के हम डिजिटल तक आ गए हैं। तो इस डेवलपमेंट को हम समय समय पे इतिहास में बताते रहे हैं कि किस तरीके से सोने के सिक्के चलाएं, किसने सबसे ज़्यादा सोने का सिक्का चलाया, ये सारी बात हमने आपको बताया था। तो आप हमें आज के इसमें कमेंट करेंगे कि सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किसने चलाए थे और सबसे ज़्यादा शुद्ध सोने के सिक्के किसने चलाया था। ये दो क्वेश्चन का आंसर आप हमें बताएंगे। चलिए ठीक है, तो मुद्रा जो है ना, आहत मुद्रा से डिजिटल करेंसी यानी बिटकॉइंस तक जो आने की पूरी प्रक्रिया है, इसमें इसका सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो है ना मुद्रा का, वो क्या है? एक्सचेंज का रोल है सबसे इंपॉर्टेंट। उसके बाद दूसरा इंपॉर्टेंट रोल होता है संग्रहण का। तो संग्रहण करना ये रोल इसका नहीं है, इसका जो काम है एक्चुअल काम, वो मार्केट में एक्सचेंज हो जाना इसका सबसे इंपॉर्टेंट काम है। यानी कि हम कपड़ा खरीदने जाते हैं, पैसा देंगे, कपड़ा लेके आएंगे, इसी को एक्सचेंज बोलते हैं। अब एक्सचेंज पे बात आ गई है तो थोड़ा सा और पीछे चलते हैं, यानी कि हम कहाँ चलेंगे फिर से एक बार हड़प्पा काल में और वैदिक काल में। और उस समय हम क्या पढ़ते हैं कि बार्टर सिस्टम था, बार्टर सिस्टम, इसको बोलते हैं वस्तु विनिमय प्रणाली, जो आज तक किसी न किसी रूप में हमारे समाज में व्याप्त है। अब वो कैसे व्याप्त है उस समय भी बताए थे और आज भी बताए थे कि मान के चलो कि हम मक्के लेके गए और मलाई बर्फ खरीद लिए, ठीक है, या मक्का गए लेके गए और जो चीज़ हमें चाहिए दुकान में वो लेकर के आ जाते हैं। तो ये दुकान वाला लेता है ना कि गेहूं ले लिया या चावल ले लिया और उसके बदले में या तो वो जो सामान आपको चाहिए वो उसका रेट जो तय होगा उस रेट का वो सामान दे देगा, ये है। तो ये एक तरीके का बार्टर सिस्टम जो आज भी कहीं ना कहीं मौजूद है, कम है, मौजूद है, लेकिन उस समय बार्टर सिस्टम ही वस्तु विनिमय का जो एक साधन है वो वस्तु के विनिमय के द्वारा ही सारा का सारा इकोनॉमिक प्रक्रिया को चलाया जाता था, सारे के सारे इकोनॉमिक प्रक्रिया को, ठीक है। तो मुद्रा जो है ना वो क्या है, विनिमय का सर्वमान्य साधन है, सर्वमान्य साधन है, ठीक है ना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। ये बार्टर सिस्टम समझ में आ गया, वस्तु विनिमय पद्धति, जो वस्तु के बदले वस्तु पाना, और यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, मुद्रा के बदले वस्तु पाना, ठीक है। चलिए अब अगला पॉइंट है कि जो विश्व की अधिकांश मुद्रा है, जो कि यहाँ पे हमने लिखा है, ये बस एक इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाना है, वो ये है कि जो भी उस देश के केंद्रीय बैंक होता है, जो भी उस देश का केंद्रीय बैंक होता है, वो मुद्रा का निर्गमन करता है, यानी कि पैसे को निकालता है या करेंसी को छापता है, ठीक है, जारी किया जाता है केंद्रीय बैंक के द्वारा। ये एक आप जानते, जाना माना आपका पॉइंट है, इसमें कहीं कोई बात हमारे लिए नहीं है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। बताने वाली बात जो हो सकता है एग्जाम का क्वेश्चन बन जाए, वो ये है कि फिएट सिस्टम, ये फिएट सिस्टम क्या होता है, इसके बारे में हम बात करते हैं। तो दरअसल कि अगर किसी मुद्रा का, यहाँ पे लिखा हुआ कुछ पॉइंट मैं आपको अच्छे तरीके से समझा दूं और इस एग्जाम्पल को देख लीजिएगा। किसी भी मुद्रा का आज के डेट में जो है ना, उसको अच्छे से समझिए, फिएट सिस्टम समझा रहा हूं। किसी भी मुद्रा का अपनी कोई वैल्यू नहीं होती है, किसी भी मुद्रा का अपनी कोई वैल्यू नहीं होती है, बल्कि उसकी वैल्यू एक कानूनी रूप से प्रदान की जाती है उस देश के सरकार के द्वारा। तो इसी को फिएट सिस्टम या फिएट मनी कहा जाता है। मैं फिर से बताऊं, किसी भी मुद्रा का अपनी कोई वैल्यू नहीं है, आज के डेट की बात बता रहा हूं मैं, अपनी वैल्यू नहीं होती है, तो उसकी वैल्यू उसके जो दिया जाता है वो एक कानूनी रूप से देश के गवर्नमेंट के द्वारा प्रदान की जाती है। फॉर द एग्जाम्पल, मैंने भारतीय रुपया अमेरिकी डॉलर लिख दिया है, मैं एग्जाम्पल अच्छे से आपको समझाता हूं, एकदम खोपड़िया में नहीं, दिल पे जाकर के एकदम बैठ जाएगा और भूलोगे नहीं। 2016 में जब सरकार ने कहा कि आज के रात 8 बजे के बाद, उसके बाद क्या हुआ आप सब जानते हैं। तो जो पाँच सौ हजार रुपए का नोट जो बंद हुआ, उसमें जानते हैं हुआ क्या? हुआ कुछ नहीं। क्या वो कागज का नोट नहीं है? अभी भी मेरे पास 500 रुपए का वो नोट रखा हुआ है, तो क्या कागज का नोट नहीं है? है, कागज का नोट है। दरअसल गवर्नमेंट जो उसको लीगलाइज किया जा गया कर करा हुआ था, यानी गवर्नमेंट जो उसको मान्यता प्रदान करके रखा हुआ था मार्केट के लिए, उस मान्यता को गवर्नमेंट वापस ले लेता है और इसका नतीजा ये है कि वो 500 रुपया या 1000 रुपया का नोट अगर आप में से किसी के पास भी है तो वो किसी काम का नहीं है, यानी कि एक कागज के बराबर है। बात समझ में आ गया? क्योंकि उसके पीछे गवर्नमेंट की पूरी पूरी एक कानूनी वैधता प्रदान थी, आरबीआई के उसका एक कानूनी वैधता प्रदान थी, तो इसलिए वो रुपए मार्केट में चल रहा था। अब अगर नए रुपए की बात करें, जो नए 2000 के नोट आए, 500 के नोट आए या 20 रुपए के नोट आ रहे हैं, आप देख रहे हैं इन सारे नोटों को, 100 रुपए के नोट आए, जो नई नोट आए, और खास करके 2000 के नोट की अगर बात करें तो देखिए गवर्नमेंट उसके पीछे ये कानूनी मान्यता दे दिया या कानूनी पॉइंट दे दिया कि ये मार्केट में 2000 के रुपया के रूप में चलेगा, यानी इसकी वैल्यू 2000 के बराबर होगी। तो 2000 रुपया का सामान, यानी कि उतना सामान आपको इस आ, क्या बोलते हैं, गुलाबी रंग के दो हज़ार के नोट से मिल जाएगा। तो गवर्नमेंट जब उसके पीछे खड़ी हो जाती है, कानूनी रूप से मान्यता प्रदान कर जाती है, तो वही मुद्रा कहलाती है। ठीक है, तो यही बात फिएट मनी है, यानी कि सरकार द्वारा कानूनी रूप से वैध कोई मुद्रा जिसका अपना मूलभूत महत्व नहीं होता है, फिएट मनी। अब आप बोलेंगे सर अपना महत्व तो कभी नहीं होगा, नहीं होगा, और पहले अपना महत्व होता था मुद्रा का। कैसे, आपको बताता हूं कि अगर बड़ा ध्यान से समझना, अगर हम गुप्ता एज के दिनार को, जो सोने के सिक्के होते थे, रिवीजन भी करवा रहा हूं, और मेरी बात को जितना गौर से समझोगे ना उतना खोपड़िया के अंदर में जाएगा, कितना गौर से समझते हो ये देखना है। देखो गुप्ता एज के अंदर अगर हम सोने के सिक्के जिसको दिनार कहा जाता था, अगर गवर्नमेंट उसको लीगलाइज नहीं करे, यानी कि गवर्नमेंट उस समय ये कहे कि ये अब सिक्के के रूप में नहीं चलेगा, तो भी उसका अपना एक महत्व था। कैसे था? क्योंकि वो पूर्ण रूप से सोने का सिक्का था और उसको अगर हम गला करके या उसको मोल्ड करके मार्केट में लेके जाते तो वो हमको हाथों हाथ जो व्यापारी है वो ले लेता। क्यों? क्योंकि अब उसको सिक्के के रूप में नहीं लेता बल्कि सोने के रूप में लेता। बात समझ में आ रहा है? एग्जाम्पल के तौर पे आज के डेट में समझाता हूं, बड़े अच्छा एग्जाम्पल है, बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। अभी जब भी धनतेरस के दिनों में, दीपावली से पहले आप एक सिक्का खरीदते हैं, मैक्सिमम लोग खरीदते हैं चांदी के एक रुपया, और उस चांदी के एक रुपया अंग्रेजों के जमाने का रुपया आपको मिलता है, ठीक है, मिला जुला कर अगर आप ढूंढेंगे तो आपको एक रुपया अंग्रेजों के जमाने का मिलेगा, और उसका रेट बाजार में क्या है आप पता लगाइए। तो अब यहां पे मेरा पॉइंट है कि गवर्नमेंट ने तो उस एक रुपए के सिक्के को लीगलाइज नहीं किया, वो तो अब समाप्त हो गया, वो चलेगा क्या एक रुपया में? नहीं चलेगा ना। लेकिन उस समय एक रुपया में चलता था, और चूंकि वो उसमें चांदी की वैल्यू के कारण उसका अपना महत्व आज भी है, इसलिए वो बिकता है और उसको आप रखते हैं, क्योंकि कभी भी बाजार में उसको लेके जाएंगे तो दस पचास रुपया वो ज्यादा ही आपको कीमत देगा। क्यों देगा कीमत ज्यादा? क्योंकि उसका अपना महत्व है। लेकिन आज के सिक्के में अपना महत्व वाली कोई बात नहीं है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा कि आज के सिक्के में अपना महत्व वाली कोई बातें नहीं है, ठीक है ना। चलिए, तो ये है विश्व की अधिकांश मुद्रा उस देश की केंद्रीय बैंक द्वारा जारी की जाती है, और वो जो अपना महत्व वाली बात बताया जिसको मूलभूत महत्व कहते हैं, ये बात मैंने दो तीन एग्जाम्पल से आपको समझा दिया है। तो मुझे लगता है कि अब इससे ज्यादा एग्जाम्पल देना ठीक नहीं रहेगा।
अब देखते हैं कि मुद्रा के क्या-क्या प्रकार होते हैं। तो देखो प्रकार बहुत सारे होते हैं और ये जितने भी प्रकार हमने यहाँ पे लिखा है, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, परेशान नहीं होंगे हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे। ये एग्जाम का क्वेश्चन आया है, ठीक है ना, ये एग्जाम का क्वेश्चन है। तो जो इंपॉर्टेंट है उसको हमने ले लिया है। अब इसको एग्जाम के क्वेश्चन के हिसाब से एक बार देख लेते हैं, उसके बाद फिर हम आगे बढ़ जाएंगे। प्लास्टिक मनी, प्लास्टिक मनी क्या है? तो प्लास्टिक मनी है ATM, credit card, debit card. Simple रूप से कह लेते हैं एटीएम, जो भी डेबिट एटीएम होता है वो डेबिट कार्ड ऑटोमेटिक हो जाता है। तो क्रेडिट कार्ड और डेबिट कार्ड ये प्लास्टिक मनी है आज के डेट में, प्लास्टिक मनी इसको कहा जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछेगा तो गलती करके नहीं आना, प्लास्टिक मनी कहा जाता है, ठीक है। हार्ड मनी क्या है? हार्ड मनी कौन सा होता है? तो हार्ड मनी वैसे मनी होते हैं जिसकी मांग बहुत हो, मतलब जिसको लोग चाहे कि मेरे पास है या सरकार चाहे कि मेरे पास हो, लेकिन वो उपलब्ध कम है, यानी कि उपलब्धता उसकी कम है। तो इसको इकोनॉमी के भाषा में कहते हैं मांग ज्यादा है पूर्ति कम है। इंग्लिश में बोलते हैं डिमांड ज्यादा है सप्लाई कम है। तो वैसे मनी को हार्ड मनी कहते हैं। जैसे डॉलर, हमारे यहाँ डॉलर की मांग बहुत ज्यादा है क्योंकि डॉलर को सर्वमान्य मुद्रा माना जाता है ऑल ओवर द वर्ल्ड, और डॉलर में ही काम किया जाता है जब आप बाहर निकल जाएंगे अपने देश से, क्योंकि अपने देश के सीमा के अंदर आपकी रुपया चलेगी, देश के सीमा के बाहर आपकी रुपया नहीं चलेगी, तो उसको आपको कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है ना। तो डॉलर एक सर्वमान्य मुद्रा के रूप में एक्सेप्टेबल है और पूरे दुनिया में इसको एक्सेप्ट किया जाता है। तो डॉलर की मांग या यूरो भी कह सकते हैं, यूरो की मांग बहुत ज्यादा है लेकिन उसका पूर्ति जो है ना कम है, डिमांड ज्यादा है और सप्लाई कम है, तो वो हार्ड मनी हो गया। देखो सॉफ्ट मनी कम क्या है? तो सॉफ्ट मनी का मतलब इसका ठीक उल्टा, जिसका सप्लाई ज्यादा हो लेकिन मांग कम हो, यानी कि सप्लाई ज्यादा हो डिमांड कम हो, तो वो सॉफ्ट मनी है। अब देखो कैसे, तो देखो अब आप बोलेंगे सर हमारे यहाँ तो रुपया का बहुत मांग है, जिसके पास पैसा होगा अमीर होगा। आपके यहाँ यानी कि भारत के सीमा रेखा के अंदर में आपके रुपया का मांग है, लेकिन जब भारत से आप बाहर जाएंगे यानी कि इंग्लैंड जाएंगे, यूएसए जाएंगे, तो वहां पे आपके रुपया की मांग ज्यादा नहीं है, क्योंकि आपकी रुपया उनके डॉलर, उनके पाउंड, उनके यूरो के सामने में बड़ा कमजोर है, बहुत ही निम्न स्तर का है। तो इसलिए आपकी मुद्रा का मांग दुनिया के देशों में, खास करके डेवलप कंट्री में कम है। तो जब कम है तो वो सॉफ्ट मनी है। बात को समझने की कोशिश करना। लेकिन जिस मुद्रा का मा, मांग दुनिया में ज्यादा हो, यानी कि दुनिया में ज्यादा हो, तो वो हार्ड मनी होगा। और आप जानते हैं कि डॉलर, यूरो, येन है ना, इसकी मांग दुनिया में ज्यादा है, तो वो हार्ड मनी है। पक्का? चलो, तो हार्ड मनी सॉफ्ट मनी समझ में आ गया होगा आपको अच्छे तरीके से। मैंने एग्जाम्पल से भी आपको समझा दिया कि किस तरीके से आपके रुपया का मांग यूएसए में कम है, ठीक है। हॉट करेंसी, हॉट करेंसी क्या होता है? ये भी डॉलर यूरो है। हॉट करेंसी यह है कि जिसमें पलायन करने की ज्यादा संभावना हो। पलायन का मतलब क्या है कि थोड़ा सा भी इकोनॉमी में किसी तरीके का प्रॉब्लम हुआ तो वो मनी जो है ना अपने आप पलायन कर जाएगी, पलायन कर जाएगी। कैसे देखिए, हमारे देश में अगर सुस्ती थोड़ी सी आई, गवर्नमेंट की पॉलिसी ऐसे बन गई जो इकोनॉमी के लिए ज़्यादा बेहतर नहीं है, तो जो भी फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है या एफ एफ आई है, एफ आई आई है, मतलब इसको ऐसे समझो जो विदेशी लोग हमारे देश में आकर के पैसा लगाए हैं, जैसे ही गवर्नमेंट की नीति अपने फेवरेबल में उनको नहीं लगा वो निकल जाएंगे, और जैसे तो वो तुरंत निकल जाएंगे, क्योंकि ये तुरंत निकलने वाला मुद्रा है, है ना, तो इसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं हम यहाँ पे हॉट करेंसी, जिसमें पलायन क्षमता ज़्यादा हो, जो कि तुरंत किसी भी गवर्नमेंट की नीति के कारण पलायन कर जाए, उसको हॉट करेंसी कहते हैं, ठीक है ना। चलिए, विधि ग्राह्य मुद्रा, किसी भी देश की कानूनी प्राप्त मुद्रा विधि ग्राह्य मुद्रा है, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब किसी भी देश का वैसे मनी जो लीगली एक्सेप्टेबल हो, हमारा रुपया, अमेरिका का डॉलर, किसी का यूरो, किसी का रूबल, किसी का रियाल, किसी का आ, आ, क्या फ्रैंक, किसी का पाउंड स्टर्लिंग, किसी का एन, किसी का युआन, तो ये सारे क्या है, विधि ग्राह्य मुद्रा है, क्योंकि इन मुद्राओं का अपने अपने देश में एक क्या है, मान्यता प्राप्त है, तो ये विधि ग्राह्य मुद्रा है, ठीक है। चलिए, यानी कि लीगल करेंसी है, लीगल करेंसी समझ लो ना, लीगल करेंसी जो हम समझा रहे हैं वो लीगल, हमारा रुपया लीगल करेंसी है, लीगल करेंसी है, बस बात खत्म। हमारा रुपया क्या है, लीगल करेंसी है। साख मुद्रा, साख मुद्रा यानी कि क्रेडिट करेंसी, क्रेडिट करेंसी जो कि एक वादा के हिसाब से कि हाँ चलो ठीक है ये लेके आओगे तो हम इसके बदले पैसे देंगे, वो प्रतिज्ञा पत्र होता है, हुंडी होता है, विनिमय पत्र होता है, ये कोई ये बस एक तरीके का साख है, क्रेडिट है, और ये क्रेडिट डिपेंड करता है उस कंपनी के ऊपर, ये क्रेडिट डिपेंड करता है किसी पर्सन के ऊपर में कि वो कितना क्रेडिबिलिटी वाला पर्सन या कंपनी है मार्केट में, तो उसके द्वारा जारी की गई बिल ऑफ एक्सचेंज या गवर्नमेंट के द्वारा जारी की गई जो बिल ऑफ एक्सचेंज होता है, विनिमय पत्र होता है, उसके ऊपर में बिलीव करते हैं लोग और पैसा लगा सकते हैं। तो ये पूरा पूरा साख मुद्रा है, ठीक है ना। चलिए, डिजिटल मुद्रा बिटकॉइंस है, डिजिटल मुद्रा। सस्ती मुद्रा जिसमें ब्याज की दर कम हो वो मुद्रा सस्ती है, ठीक है, ब्याज की दर कम हो वो मुद्रा क्या है, सस्ती है। तो कुछ इंपॉर्टेंट हमने मुद्रा के बारे में बात किया और आपको समझाया भी। I hope आपको एकदम समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप हमें कमेंट करेंगे और हम आपके कमेंट का जवाब बिल्कुल देंगे और आपको समझ, ठीक है ना। चलिए, तो ये मुद्रा के बारे में हमने कुछ कुछ बातें किया, जिसमें हमने आपको बताया कि मुद्रा कौन जारी करती है और उसके बाद मुद्रा के क्या क्या प्रकार हैं। उसके बाद एक दो पॉइंट और हम मुद्रा के बारे में, मुद्रा से नहीं लेकिन थोड़ा सा अलग पॉइंट बना ले, जो कि एग्जाम का कभी कभी क्वेश्चन पूछ लेता है कि काला धन क्या है। अब आप सोचते तो होंगे काला धन काला धन, कितना चिल्लाया लोगों ने कि काला धन काला धन, है ना, बाकी आप समझते हैं। तो काला धन होता क्या है या ब्लैक मनी क्या होता है? तो वैसा कमाया गया पैसा, फिर से बताऊं मैं अच्छे तरीके से, इसमें लिखा हुआ आप देख लीजिएगा, वैसा कमाया हुआ पैसा जो कि कर अधिकारियों से छुपा गया हो या कानूनी तौर पे सही नहीं हो, काला धन है। मैंने क्या लिखा है? कर अधिकारियों से छुपाया गया धन या जिसका स्रोत कानूनी नहीं हो, काला धन हो। मतलब यह है कि गलत तरीके से कमाया गया पैसा काला धन है, ठीक है। चूंकि आप उस पर कोई टैक्स पे नहीं करते हैं तो ऑटोमेटिक वो ब्लैक मनी हो जाता है। अच्छा, आपने अच्छे तरीके से ही पैसा कमाया, मान के चलो कि आपने कोई मेहनत करके पैसा कमाया, ठीक है, मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ, मुझे पैसा मिला, और पैसे मैं इतना काम करूँ कि मेरे पैसे यानी कि मेरी इनकम इनकम टैक्स पेबल के अंदर आ जाए। मैं फिर से बताऊं, मैं इतना काम करूं कि मेरी इनकम इनकम टैक्स पेबल के अंदर अगर आ जाता है तो इसका मतलब ये है, मेरी बात समझना, इसका मतलब ये है कि मैं जो कमा रहा हूं उसमें हमको इनकम टैक्स पे करना है। अगर हम नहीं पे करें तो जितना नहीं पे करेंगे ना, वो गलत तरीके से यानी कि उसको कर अधिकारी से छुपाया गया पैसा हम मान लेंगे। तो यही होता है कि लोग बहुत बहुत पैसा कमाते हैं और कर अधिकारियों से छुपाने के लिए इधर इधर उधर उधर उस बैंक अकाउंट में वहाँ यहाँ यहाँ वहाँ ट्रांसफ़र करके किसी भी तरीके से अपना मैनेज करते हैं। और इस मैनेज कराने में आप जानते हैं कि चार्टर अकाउंटेंट जो है ना बहुत ज़्यादा आपका योगदान देता है। ठीक है, ये अलग बात हो गई। समझना हमें काला धन क्या है। तो वैसे कमाए गए पैसे जो कर अधिकारियों से छुपाया गया हो काला धन है, या जिसका सोर्स भी गलत हो वो भी काला धन है। ठीक है, काला बाजार क्या होता है? ब्लैक मार्केटिंग। तो ब्लैक मार्केटिंग क्या होता है, इसको बड़े अच्छे से समझना कि मार्केट में गलत तरीके से किसी भी चीज के रेट को बढ़ा के और उसको बेचना ब्लैक मार्केट है। जैसे अगर पहले के समय में आप जानते थे कि सिनेमा का टिकट का ब्लैक होता था, तो ये क्या होता था, तो लोग जो है ना पंद्रह, बीस, पच्चीस, पचास जो भी सौ टिकट खरीद के रख लेते थे या टिकट ले लेते थे, जैसे भी ले अपना जुगाड़ लगा कर कैसे भी। और जब सिनेमा का टिकट फुल हो जाता था, कोई लेट से पहुंचा, टिकट नहीं मिल रहा है, तो वो ब्लैक करके यानी कि पचास रुपये के टिकट साठ रुपये में बेचता था, साठ रुपये के टिकट सत्तर रुपये में, और ख़रीदने वाले जो है ना खरीद खरीद के देखते थे। अभी ब्लैक मार्केटिंग शायद नहीं, ब्लैक टिकटिंग शायद नहीं होती सिनेमा का, लेकिन ब्लैक टिकट लेकर के हमने दो चार बार सिनेमा जरूर देखा है। तो पॉइंट यहाँ पर यह है, तो वो क्या है, ब्लैक मार्केट है, ठीक है। और वैसे ही हर, ये तो मैंने एक एग्जांपल दिया, ठीक है, वैसे ही हर तरह के मार्केट जो इस तरीके का काम करता है वो ब्लैक मार्केटिंग है। और आप जानते हैं कि जब मार्केट में किसी प्रोडक्ट का डिमांड बहुत ज़्यादा हो, प्रोडक्ट का डिमांड बहुत ज़्यादा हो और उसका सप्लाई बहुत कम हो, तो उसका ब्लैक मार्केटिंग होने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है, वो ब्लैक मार्केटिंग होने की संभावना उसकी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। बात समझ में आ गया? ये टोटल डिपेंड करता है डिमांड एंड सप्लाई के रूल पे, ठीक है। तो ज़्यादा अच्छा यह है कि डिमांड जो है ना, अगर के हिसाब से अगर सप्लाई रहे तो ब्लैक मार्केटिंग का जो कॉन्सेप्ट है वो कमज़ोर हो जाएगा। तो इसके ऊपर गवर्नमेंट अगर ध्यान देगी तो ये ऑटोमेटिक इवोल्यूश हो जाएगा। इसमें कोई करीब बड़ी बात नहीं है कि लोगों को जो चाहिए, अब जैसे देखो लोगों को जो चाहिए वो मार्केट में उपलब्ध है तो उसका ब्लैक मार्केटिंग नहीं हो पाता है, ठीक है। लेकिन कुछ कुछ चीज़ें ऐसी होती है जो नहीं होता है तो फिर उसकी कीमत बढ़ ही जाती है। आगे एग्जाम का क्वेश्चन है, यहाँ पे बहुत बारी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है, इसको देखिएगा। 1957 में दशमलव पद्धति आई और जो पैसा आप पहले आना पैसा कहा जाता था उसके जगह पे नया पैसा कहा जाने लगा। मैं फिर से बताऊं, सबसे पहले एग्जाम का क्वेश्चन तो ये देखते हैं कि भारत में दशमलव पद्धति को कब लागू किया गया, तो 1957 में। पहला तो क्वेश्चन ये देख लीजिए और एग्जाम का क्वेश्चन है, वीवीआई करके मार्क कर लो, एकदम छाप लो इसको, ये एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा कि दशमलव पद्धति कब आया, उन्नीस सौ सत्तावन में। अब दशमलव पद्धति आया तो उसमें हुआ क्या, तो ये एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है जो मैं आपको बताता हूं। दरअसल उससे पहले आना पैसा कहा जाता था, आपने सुना होगा आना कहा जाता था कि आना पैसा, ठीक है। उसके बाद ये आना पैसा क्या हो गया, नया पैसा हो गया, नया पैसा। और उन्नीस सौ बासठ चौसठ के आसपास ये नया पैसा भी समाप्त हो गया, ठीक है। तो आना पैसा और ये नया पैसा याद रखिएगा, नया पैसा। तो आना पैसा जो हम देख रहे हैं और नया पैसा, इसमें डिफरेंस था। आना होता था आठ आना, चार आना, यानी कि चार आना, आठ आना, आठ आना, आठ आना और आठ आना होता था, ठीक है। तो आठ आना बराबर क्या होता था, पचास पैसा। तो जब दशमलव पद्धति आ गई तो ये आठ आना दशमलव पद्धति के बाद आठ आना जो होता था ना वो क्या हो गया, पचास पैसे के इक्विवेलेंट हो गया। और जो चार आना होता था, चार आना दशमलव पद्धति से पहले क्या होता था, चार आना होता था। ये इक्विवेलेंट किसके हो गए, पच्चीस पैसे के इक्विवेलेंट हो गए। किसके इक्विवेलेंट हो गए, पच्चीस पैसे के इक्विवेलेंट हो गए। और इस पच्चीस पैसे को कहा गया पच्चीस नया पैसा, यानी कि बिल्कुल नया इंप्लीमेंट था अपने देश में, तो इसको नया पैसा कहा गया। आगे चलकर के कि नया शब्द भी हटा दिया गया और पैसे पे आ गए। तो ध्यान रखिएगा आठ आना चार आना अब तो बस आप चलता नहीं है ना, पचास पैसे पच्चीस पैसे भी बंद हो गए हैं, तो वे एक रुपया आता है। तो एक रुपया को आप सोलह आना कह सकते हैं, लेकिन सोलह आना चलता नहीं था, आठ आना ही था। तो आठ आना भी हम लोग बचपन से आठ आना आठ आना करते थे, तो दादी पचास पैसा निकाल के दे देती थी और बोलते थे हम दस नया पैसा चाहिए, हम ऐसे बोलते थे दस नया पैसा दे दो, तो दस नया पैसा दे दो, पांच नया पैसा दे, पांच नया पैसा, तो पांच नया पैसा यानी कि पांच पैसा जो होता था, पांच नया, या बीस पैसा दे दो, बीस पैसा, तो बीस पैसा मिलता था जिसको बीस नया पैसा होता था। और पच्चीस पैसे को हम पच्चीस पैसा नहीं कहते थे अपने दादी को, कहते थे चार आना पैसा दे दो, तो वो पच्चीस पैसा देती थी। दादी घर की पूरी मालकिन थी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, तो ये पॉइंट आप अच्छे तरीके से समझिएगा, जो नया पैसा है आना पैसा है उसको समझिएगा। ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है, एग्जाम में तो यही इंपॉर्टेंट है और इंटरेस्टिंग पॉइंट है कुछ हम आपके साथ शेयर कर लेते हैं, ठीक है ना। तो नया पैसा आना पैसा। और अब आप में से इन, आ, हमें कमेंट करें कि कितने ऐसे बच्चे हैं जो नया पैसा या आना पैसा का प्रयोग किया है अपने घरों में, जिस तरीके से मैं एग्जांपल दे रहा हूँ उतने, ठीक है ना। कितने ऐसे बच्चे कमेंट करके बताना तो जरा एक बार, ठीक है। या उस पैसे को देखा भी हो, या आप में से कुछ लोग उस पैसे को चलाया हो मार्केट में, मैं चलाया हूँ, ठीक है, तो मैं आपकी अपनी बात बता रहा हूँ, आप बताएंगे, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, मुद्रा आपूर्ति का मापन। ये एग्जाम का क्वेश्चन यहां से आया है और एक ही क्वेश्चन आया है और उसके लिए मुझे इतना सारा लिखना पड़ा है। वो क्वेश्चन क्या आया है मैं आपको समझा देता हूं और उसका आंसर क्या है वो भी मैं आपको बता दूंगा, समझ लिए, थोड़ा सा बड़ा आसान है, ठीक है। दरअसल बाजार में जो हमारा पैसा है ना वो अलग-अलग रूप में है, किस किस रूप में है तो जरा मैं उसको अगर समझाऊं तो बाजार में जो हमारे पास पैसा है, मैंने इकोनॉमी पढ़ाते समय शुरू में कहा था कि मैं बात ज़्यादा करूंगा और लिखना और समझाना, समझाना ज़्यादा होगा, लिखना कम होगा, कंटेंट कम। क्यों ऐसा? क्योंकि जितना आप इकोनॉमी को समझेंगे उतना ही ज़्यादा कंसेप्ट आपका क्लियर होगा और जितना ज़्यादा कंसेप्ट क्लियर होगा इकोनॉमी का क्वेश्चन उतना बनेगा। इकोनॉमी के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको रट्टा नहीं, आपको खोपड़िया खोलना होता है, याद रखिएगा। ये एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पे जितना बड़बड़ाओगे उतना ज़्यादा एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व होगा और जितना कम बड़बड़ाओगे उतना ही एग्जाम का क्वेश्चन अटकेगा। अगर ऐसा कोई टीचर नहीं कर रहा है तो आपके साथ टीच कर रहा है, मतलब चीट कर रहा है, याद रखिएगा, ठीक है। चलिए तो हम आपको बता रहे हैं, तो इकोनॉमी में पॉइंट क्या है, सॉरी यहाँ पे मुद्रा के प्रवाह को लेकर के पॉइंट क्या है कि मार्केट में अलग-अलग तरीके के मुद्राएं हैं, अलग-अलग तरीके के क्या है, पैसे हैं। तो कैसे कैसे मुद्राएं हैं तो देखो, पर कहाँ कहाँ है, तो एक है हमारे पास जो हमारे पास नकदी होता है, एक, एक होता है हमारे पास नकदी, और प्लस में होता है बैंक में जो हम जाकर के पैसा जमा करते हैं सेविंग अकाउंट में, तो बैंक का, बैंक का नकदी ये दूसरा है, ये बैंक का नकदी ये दूसरा है। दूसरा हमारे पास जो पैसा होता है, दूसरा पैसा वो होता है हमारे पास जो ये, ये पहला पैसा, दूसरा पैसा जो है ना वो पहला पैसा होता है यानी कि नकदी बैंक और बैंक में नकदी प्लस में पोस्ट ऑफिस में नकदी, पोस्ट ऑफिस में नकदी नहीं, पोस्ट ऑफिस में जो आप जमा करते हैं मांग जमा, वो पोस्ट ऑफिस वाला मांग जमा।
और तीसरा पैसा जो होता है ना, जो तीसरे प्रकार का पैसा होता है, वो पहले प्रकार के पैसा और प्लस बैंक में जितने भी प्रकार के, या तो आप फिक्स्ड डिपॉजिट करें या फिर रिकरिंग डिपॉजिट जा रहा है या सेविंग अकाउंट में जा रहा है, वो सारे, तो बैंक का पैसा, ठीक है, बैंक में पैसा, ठीक है। और चौथे प्रकार का जो पैसा होता है वो तीसरे प्रकार का पैसा प्लस में आ, आ, जो पोस्ट ऑफिस है, पोस्ट ऑफिस यहाँ पे देखिए पोस्ट ऑफिस है ना, पोस्ट ऑफिस में जो आप मांग जमा जमा करते हैं वो, ठीक है, तो पोस्ट ऑफिस में जमा। अब यहां पे ध्यान रखिएगा, मैंने आपको कंफ्यूज कर दिया कि सर दूसरे प्रकार में भी बोल रहे हैं कि पहला प्लस पोस्ट ऑफिस, दूसरे प्रकार में भी बोल रहा हूं पहला प्लस पोस्ट ऑफिस। तो ये जो पोस्ट ऑफिस का जमा है और ये जो पोस्ट ऑफिस के जमा है, इस दोनों में अंतर है पहला और तीसरे का, तो इसलिए यहां पे मैंने लिया है। तो तीसरे प्रकार के पैसा में क्या है, पहला और बैंक में पैसा। तो आप बोलेंगे सर बैंक में पैसा यहां भी है और नकदी, तो ध्यान देखिएगा बैंक में नकदी अपनी नकदी और बैंक में पैसा कैसा, फिक्स्ड डिपॉजिट का, बैंक में पैसा फिक्स्ड डिपॉजिट का है ना, एफडी, एफडी, या फिर बैंक में पैसा क्या, सावधि और मांग जमा है ना, डीडी। तो ये सारे पैसे जो होते हैं ना बैंक में, जो यहाँ पे नहीं है, बैंक में नकदी है, यहाँ पे आरबीआई में नकदी है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा आरबीआई में नकदी है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो ये अलग अलग प्रकार के पैसे हैं। मैं आपको फिर से बताऊं, पहले प्रकार के पैसा होता है जो आपके पास नकदी है, यानी कि आपके पास और बैंक में जो नकदी है। दूसरे प्रकार का पैसा है, पहला प्रकार का पैसा यानी नकदी और बैंक में नकदी प्लस पोस्ट ऑफिस में जो आप जमा करते हैं वो। तीसरे प्रकार में पहला प्रकार भी आता है, पहला प्रकार ये सारे, और बैंक में जो एफडी आरडी करते हैं वो सब। और चौथे प्रकार में ये तीसरा प्रकार और पोस्ट ऑफिस का पैसा, ठीक है। ये चार प्रकार के मुख्य रूप से पैसा मानते हैं। अब एग्जाम का पॉइंट हम आपको बताते हैं क्या होता है। एग्जाम के पॉइंट में सबसे ज्यादा, और अगर सिंपल तरीके से आपको याद रखना है तो वो ये है कि एम थ्री को मुद्रा पूर्ति के रूप में लिया जाता है और अर्थशास्त्री एम थ्री को ही मुद्रा का प्रतीक के रूप में मानते हैं। यानी कि अगर आपसे क्वेश्चन पूछे कि मुद्रा का सबसे सर्वमान्य या मुद्रा पूर्ति का सर्वमान्य मापक कौन है, तो एम थ्री। या आपसे क्वेश्चन पूछे कि कौन सा मुद्रा का ये प्रचलन है, तो एम थ्री। मतलब कुछ भी बोले उसमें अगर इस तरीके से ऑप्शन बनाए तो एम थ्री के साथ आप चले जाइएगा, आपका आंसर ठीक हो जाएगा, विश्वास रखिए मेरे पर, क्योंकि एम थ्री को सबसे ज्यादा व्यापक मुद्रा माना जाता है। एम थ्री को, ये मैंने बताया कि एम थ्री को व्यापक धन के रूप में जाना जाता है एम थ्री को। एम वन को सबसे ज्यादा तरल माना जाता है, नैरो भी और तरल भी, तरल।
तरल, तरल मतलब अब आपके, आपके पास नकदी है तुरंत निकल जाएगा। और एम फोर को सबसे कम तरल माना जाता है। तो ध्यान रखिएगा एम वन सबसे ज्यादा तरल है, क्यों? क्योंकि आपके जेबी में पैसा है, आपके सेविंग अकाउंट में पैसा है, और सेविंग अकाउंट आपके फोन में है, जब मर्जी तब आप जहां ट्रांजैक्शन कर लेते हैं। और एम फोर सबसे कम तरल है। सबसे तरल कम क्यों? क्योंकि एम थ्री में आपको जो है ना फिक्स्ड डिपॉजिट, डी डी ये सब तोड़ने में समय लगता है, तो इसकी तरलता बहुत ज्यादा कम है कंपैरिजन टू एम वन, ठीक है ना। तो ध्यान रखिएगा, मैं फिर से एक बार बताऊं, मैं इसको मिटा देता हूं, आपने I hope लिख लिया होगा, जरूर लिख लीजिएगा, वीडियो को पीछे करके मिटाता हूं। तो एग्जाम का पॉइंट बताता हूं। सबसे पहले एम थ्री को व्यापक मुद्रा कहा जाता है, और ये एग्जाम का सबसे ज्यादा क्वेश्चन यही पूछा गया है कि कौन सबसे इंपॉर्टेंट इसमें मुद्रा के रूप में मापा जाता है, तो एम थ्री, ठीक है। हाँ, अगर आपसे पूछे इनमें से कौन सी मुद्रा सबसे ज्यादा तरल है, तरल का मतलब जिसकी लिक्विडिटी बहुत है, जो मार्केट में सबसे तेजी से चला जाएगा, तो एम वन है, नैरो मनी भी कहा जाता है, और सबसे ज्यादा ये तरल है एम वन। और सबसे कम तरल कौन है, तो एम फोर सबसे कम तरल है, ध्यान रखिएगा। लिखा ना, एम वन लेन देन के लिए सबसे अधिक तरल और आसान है, एम फोर सबसे कम तरल है। सब लिख दिया हूं, सब समझा दिया हूं, ठीक है। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछे तो किसको टिक करेंगे, एम थ्री को टिक करेंगे, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये बात कर लिए, अब हमारा अगला पॉइंट आता है द वेरी इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट मुद्रा स्फीति, यानी कि हम लोग अब बात करेंगे किसके ऊपर में, इन्फ्लेशन के बारे में, यानी कि हम लोग महंगाई के बारे में बात करेंगे। अगर साधारण तरीके से आपसे बात कर ले तो महंगाई, महंगाई के बारे में बात करते हैं। महंगाई क्या है इसको थोड़ा सा समझते हैं। मुद्रा स्फीति क्या है, तो देखो मुद्रा स्फीति को आप आमतौर पे महंगाई के रूप में जानते हैं, आमतौर पे महंगाई के रूप में समझते हैं। मुद्रा स्फीति को आप आमतौर पे किसके रूप में समझते हैं, महंगाई के रूप में, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुद्रा स्फीति का साधारण मतलब है कि कीमत को का बढ़ जाना। मुद्रा स्फीति का साधारण मतलब है कीमत का बढ़ जाना, ठीक है, साधारण मतलब है कि कीमत बढ़ गया। लेकिन इसको थोड़ा सा और हम अच्छे तरीके से परिष्कृत करें तो कीमत का एकदम से बढ़ जाना मुद्रा स्फीति तब होगा जब वो कुछ समय तक सस्टेन कर सके, ठीक है, जब कुछ समय तक सस्टेन कर सके। जरा मैं आपको इसको अच्छे तरीके से समझाता हूं, ठीक है, फिर मैं लिखे हुए पे आऊंगा, ठीक है, ध्यान से समझिएगा आप सारी बातों को अच्छे तरीके से।
ठीक है ना। देखिए मैं यहाँ पे लिखता हूँ इन्फ्लेशन। हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, दोनों में लिखा हुआ है, आप समझिए सिर्फ। और इकोनॉमी में इस बोर्ड का प्रयोग बहुत ज़्यादा हम करने वाले हैं, पहले भी किए हैं, आगे भी करेंगे, याद रखिएगा। एक और दूसरी बात यह है कि जो मैं आपको समझाऊंगा वो वहाँ पे लिखा हुआ तो मिलेगा, अगर नहीं लिखा हुआ मिलेगा तो भी आप यहाँ पे अपने कॉपी में एक तरीके से ड्रॉ कर लीजिएगा। इससे क्या होगा मेरे साथ, इससे क्या होगा कि आप इस आपका ये अपना बन जाएगा। बस यही बात मैं आपको कहना चाहता हूँ। इन्फ्लेशन का सीधा सीधा मतलब होता है मूल्य, यानी कि जो कीमत होती है, प्राइस होती है, प्राइस होती है उसका बढ़ जाना। ये अपर एरो का मतलब बढ़ जाना, डाउन एरो का मतलब घट जाना, ठीक है। प्राइस होता है उसका क्या मतलब होता है, बढ़ जाना, ठीक है। चलिए अगला पॉइंट यहां पर यह है मुद्रास्फीति का। लेकिन सिर्फ क्या प्राइस का बढ़ जाना मुद्रास्फीति है? जैसे एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताता हूं कि कल आप बाजार गए और प्राइस एकदम से बढ़ा हुआ मिला आपको आलू पचास रुपए, लेकिन जैसे ही परसों आप बाजार गए आलू जो है ना पांच रुपए मिला, पांच रुपए, यानी आज गए, यानी कि आज के डेट की बात कर ले, मान के चलो दो तारीख को गए तो पचास रुपया और तीन तारीख को गए तो पांच रुपया। तो अब बताओ ये इन्फ्लेशन हुआ क्या? बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी इन्फ्लेशन नहीं हुआ। अगर इसको कोई इन्फ्लेशन बता रहा है तो मैं एकदम उनके साथ खड़ा नहीं हूं। ये मेरा बेसिक समझ ये कहता है, जिसको हम बोलते हैं, जिसका जो हमें एकदम साधारण समझ ये कहता है कि ये जो रेट बढ़ा है, हो सकता है बाजार में ट्रक जो सामान लेके आते हैं, है ना, वो कहीं पलटी मार गया और मार्केट में आलू नहीं है इसलिए महंगा बेच दिया। या हो सकता है कि गवर्नमेंट जो है ना बाजार को बंद करवा दिया किसी वजह से, पेंडेमिक की वजह से, तो जल्दी जल्दी जो है ना लोग आ, आ, समझे कि हम सामान खरीद ले और मार्केट में आलू कम है तो दाम बढ़ गया। लेकिन जैसे ही कल बाजार खुला, ट्रक भी आ गया और मार्केट में आलू की उपलब्धता हो गई, गिर गया। तो ध्यान रखिएगा ये इन्फ्लेशन नहीं कहलाएगा। इन्फ्लेशन तो तब कहलाएगा जब सबके जेब पे असर करे, ज्यादा या कम सबके जेब पे असर करे। तो तो आप कहना क्या चाहते हैं? आप बोलेंगे कि आप क्या कहना चाहते हैं सर? तो मैं ये कहना चाहता हूं कि अगर किसी चीज की कीमत बढ़ी, कीमत बढ़ी, ठीक है ना, कीमत बढ़ी और कुछ समय तक सस्टेन कर जाए, कुछ समय तक क्या है, रुक जाए, एक हफ्ते दो हफ्ते तक रुक जाए, तो वो मुद्रास्फीति है। क्योंकि अगर वो रुक गया तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली सबको इफेक्ट कर जाएगा, और जब सबको इफेक्ट कर जाएगा तो हम इन्फ्लेशन ले आएंगे। और आप जानते हैं कि इन्फ्लेशन जो है ना मैक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है। कौन से इकोनॉमिक्स का पार्ट है? मैक्रो इकोनॉमिक्स का। कोई भी इसको माइक्रो इकोनॉमिक में मत रखना, नहीं तो गलती हो जाएगा। ये मैक्रो इकोनॉमिक्स का पार्ट है इन्फ्लेशन। तो कीमत बढ़े और कुछ समय तक बाजार में रह जाए तो वो इन्फ्लेशन है, अदरवाइज वो इन्फ्लेशन नहीं है। इस बात को तुम अच्छे तरीके से समझ लो, खोपड़िया में बैठा लो किसी भी तरीके से।
मेरी बात समझ में आ गया? आगे बढ़े, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो मुद्रास्फीति या इन्फ्लेशन एक ऐसी घटना है जो अर्थव्यवस्था में कीमतों को बढ़ा देती है और कुछ समय तक ठहर जाती है, मुद्रास्फीति है। देखो, ये जो सुबह में बढ़ा, आज शाम में बढ़ा और कल पाँच में रुपया कीमत कम हो गया, ये सबके जेब पे असर नहीं करेगा, क्योंकि वो उसी के जेब पे असर करेगा जो उस दिन मार्केट गया था। लेकिन जब कुछ दिन तक वो बन जाएगा ना, रह जाएगा ना, तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली सबको असर कर जाएगा, क्योंकि किसी ने तरीके से उस पर वो पहुंच जाएगा, है ना, क्योंकि इकोनॉमी पूरी चेन है, इकोनॉमी एक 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 चेन सिस्टम है जो एक दूसरे से इस तरीके से जुड़ा हुआ रहता है, और एक चेन में गड़बड़ी होती है तो पूरे चेन में गड़बड़ी आ जाता है, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये बात आपको समझ में आ गया होगा। तो प्राइस का बढ़ जाना और कुछ समय तक सस्टेन हो जाना क्या होता है, इन्फ्लेशन। इसको टेक्निकली समझते हैं, टेक्निकली क्या होता है। तो ये मनी है, मैं यहां पे लिख देता हूं मनी, यानी कि मुद्रा, यह है आपका मुद्रा। और जब इन्फ्लेशन होता है तो क्या होता है वो बताते हैं। तो इन्फ्लेशन होता है तो आपके मुद्रा की वैल्यू, वैल्यू मुद्रा की वैल्यू कम हो जाती है, मुद्रा की वैल्यू कम हो जाती है। ये इसका टेक्निकल पॉइंट है। मुद्रा की वैल्यू क्या हो जाती है, कम हो जाती है बाजार में। मनी की बात बता रहे हैं। और दूसरा इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है वो हम बताते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है, बड़ा गौर से समझना, बाजार में मुद्रा की आपूर्ति बढ़ जाती है इन्फ्लेशन में, क्योंकि मुद्रा की आपूर्ति बढ़ने से ही इन्फ्लेशन आता है। तो मुद्रा की आपूर्ति, मुद्रा की आपूर्ति, आपूर्ति क्या होती है, आपूर्ति बढ़ जाती है, बढ़ जाती है, ठीक है, और वैल्यू कम हो जाती है। अब आप बोलेंगे सर ये वैल्यू कम हो जाने का मतलब क्या होता है, क्या होता है इस वैल्यू को कम हो जाने का मतलब? तो अगर वैल्यू कम हो जाने का मतलब अगर हम समझे तो वो क्या होता है वो मैं आपको बता दूं, बड़ा गौर से समझिएगा क्या होता है वैल्यू कम हो जाना, बहुत गौर से, तुम्हारे जेब से हम आपको समझा रहे हैं, बड़ा गौर से समझना। देखो अगर सौ रुपया में, अगर सौ रुपया में एक लीटर, एक लीटर वन एल टी आर सरसों का तेल बिकता था, सरसों का तेल, मैं यहाँ पे लिख देता हूं सरसों तेल, ठीक है, सरसों तेल, अगर सौ रुपया में एक लीटर सरसों तेल बिकता था और आज सरसों तेल की कीमत दो सौ रुपया है या एक सौ अस्सी रुपया है, मान के चलो दो सौ रुपया ले लेता हूं, और सरसों तेल का कीमत क्या है, वन लीटर सरसों तेल। तो ध्यान रखना, हम वैल्यू बता रहे हैं आपकी मनी का, बड़ा गौर से समझना।
तो सरसों का तेल क्या कह रहा है, चिढ़ा रहा है पैसा को। देखो यहां पर भी सरसों का तेल, यहां पर भी सरसों का तेल। तो जो पहला वाला सरसों का तेल है, पहला वाला, ये इसको कह रहा है कि तुम सौ रुपया निकालो और हम तुम्हारे साथ चल देंगे। मतलब दुकान पे गए, सौ रुपया निकाल के दिए, सरसों का तेल लिए और चलो टकर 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 घर चले आए। पक्का? चलो दूसरा, दूसरा वाला क्या कह रहा है, कुछ समय के बाद, कुछ ही समय के बाद दूसरा वाला क्या कह रहा है, ओहो फिर आए हो सरसों का तेल लेने, यानी कि फिर आए हो हमको ले जाने। सरसों का डब्बा कह रहा है तुमको, फिर आए हो सरसों का तेल ले आने, लेकिन बेटा समझ लो इस बार हम सटकिया पे नहीं जाएंगे, तो इस बार हमको सौ रुपया और देना होगा, तब हम तुम्हारे साथ जाएंगे झूलते हुए, नहीं तो नहीं जाएंगे। ये कौन कह रहा है? सरसों का एक लीटर तेल कह रहा है। किससे कह रहा है? तुमसे कह रहा है। तो तुम क्या करोगे, जो सौ रुपया निकाल के रखे हुए थे तुरंत एक और जो है ना सौ टकिया निकालोगे और निकाल के कहोगे दुकानदार को, भैया ये रख लो, उस सरसों का तेल हमारे साथ जाने के लिए तैयार नहीं है, अब उसको भेजो। तो दुकानदार सरसों का तेल आपको देगा और तब आप लेकर के टकर टकर घर पहुंच जाएंगे। तो कहने का मतलब ये है कि बाजार में जो सौ रुपया की वैल्यू थी एक महीने पहले, वो अब वैल्यू नहीं है, क्योंकि पहले सौ रुपया में हम एक किलो तेल ले आते थे, अब हम सौ रुपया में एक किलो तेल नहीं लाएंगे, बल्कि अब दो सौ रुपया में हमको मिलेगा। तो मार्केट में आपके पैसे की वैल्यू क्या हो गई, कम हो गई। खोपड़िया में घुस गया कि नहीं घुस गया ये बताओ। एक और एग्जाम्पल देते हैं तुमको, तो हम ऐसा एग्जाम्पल से भर देंगे ना कि हम पूरा दिन एग्जाम्पल दे सकते हैं इसको समझाने के लिए। एक छोटा सा एग्जाम्पल और उसके बाद काम खत्म। हम सबके घर में कभी ना कभी, कभी ना कभी ये चर्चा हुआ है, हम सबके घर में ये आम बात है। जो बड़े बुजुर्ग हमसे कहते हैं कि अरे हमको तो वो जमीन पाँचे रुपया में मिल रहा था, या हमको वो जमीन तो दो हजार रुपया में ही मिल रहा था, हम तो छोड़ दिए कि अरे वो किसी काम का जमीन नहीं है, लेकिन आज देखो वो बीस लाख का हो गया। ये हर कोई कहता था, कहता था ना। जमीन का टुकड़ा तो बेटा वही है, मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊं और मैं आपको इसको अच्छे तरीके से बताऊं कि क्या होता है, ठीक है। जमीन का टुकड़ा तो बेटा वही है, लो ये जमीन का टुकड़ा है, जमीन का टुकड़ा तो वही है जो कि आपके दादाजी दो हजार रुपया में खरीदने के लिए तैयार थे, सॉरी तैयार नहीं हुए कि नहीं खरीदेंगे, ये जमीन है। लेकिन वही जमीन जब आपका समय आया तो अब कितना में बिक रहा है बेटा, बीस लाख रुपया में बिक रहा है, बीस लाख रुपया में बिक रहा है। अब आपके पास पैसा नहीं है कि इसको आप खरीद ले, तो जमीन तो वही है, सरसों का तेल तो वही है, लेकिन रुपया 100 के जगह पे अब 200 लग रहा है, रुपया 2000 के जगह आप 20 लाख रुपया लग रहा है। यानी कि मार्केट में जमीन की वैल्यू, यानी कि आपके रुपए की वैल्यू दो सौ, दो हजार रुपया की वैल्यू अब दो बीस लाख रुपया की वैल्यू के बराबर हो गई, क्योंकि कभी जमीन 2000 रुपया में बिक रहा था, वही जमीन अब 20 लाख रुपया में बिकेगा। क्यों ऐसा हो रहा है? क्योंकि बाजार में रुपया ज्यादा है, आपकी इकोनॉमी बढ़ गई है, अमीरी बढ़ गई है, लोगों के जेब में रुपया ज्यादा आने लगा है। और जब बाजार में रुपया ज्यादा है तो जमीनवा तो वही है, इसका खरीदने वाला लोग ज्यादा है तो कीमत बढ़ गई। तो जमीन वही है लेकिन कीमत बढ़ गई क्योंकि खरीदने वाला लोग ज्यादा है तो कीमत बढ़ती चली गई। तो 2000 रुपया का चीज अब 20 लाख रुपया में खरीदेंगे, लेकिन इसके लिए समय लगा। आपके दादाजी से आपके जनरेशन यानी कि तीसरे जनरेशन में आकर के ये 20 लाख रुपया में हुआ, यानी कि लगभग 50 साल का एक पूरा का पूरा टाइम इसमें बीत गया 20 लाख रुपया आने तक, या 25 साल का टाइम बीत गया। तो मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, बाजार में जब आपकी रुपए की वैल्यू कमजोर हो जाए तो वो मुद्रास्फीति है, जिसमें आपको उसी सामान को लेने के लिए ज्यादा पैसा खर्च करना पड़ेगा। उसी सामान को लेने के लिए क्या करना पड़ेगा? ज्यादा पैसा खर्चा करना पड़ेगा। ठीक है, 5 रुपया में पेन खरीदते थे, 4 रुपया में पेन खरीदते थे, अगर वही पेन 15 रुपया में बिक रहा है, ठीक है, 1 रुपया में पेन खरीदते थे, अगर वही पेन 2 रुपया में बिक रहा है, तो पॉइंट को समझने की कोशिश कीजिएगा, है ना, मनी की वैल्यू कम। हाँ, मुद्रा की आपूर्ति का बढ़ जाना इन्फ्लेशन है, यानी कि इन्फ्लेशन का ये कारण है, ये परिणाम नहीं हो सकता है। याद रखिएगा, कारण और परिणाम में भी डिफरेंस को आप समझिएगा। तो इन्फ्लेशन में यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि मुद्रा का आपूर्ति बढ़ जाने से महंगाई बढ़ जाती है। तो मुद्रा की आपूर्ति कैसे कैसे बढ़ती है ये अभी हम तुरंत आपको बताएंगे। और ये हमेशा कारण बनता है इन्फ्लेशन का, परिणाम नहीं बनता है। परिणाम क्या बनेगा? तो परिणाम होगा सरसों की तेल की कीमत का बढ़ जाना, ये परिणाम है। लेकिन मुद्रा कैसे बढ़ गया? क्योंकि मुद्रा के आपूर्ति बढ़ गई मार्केट में, इसलिए सरसों के तेल की कीमत बढ़ गया। चलिए मैं इसको और अच्छे से समझाऊंगा। पहले आप ये बताइए कि मनी का ये जो वैल्यू कम हो जाना, ये समझ में आया ना? समझ में आया? कमेंट कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपके कमेंट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। हाँ या ना? हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है, कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए तो मैं आपको थोड़ा सा आगे लेकर के चलता हूँ और जो मैंने आपको बताया था, लिखाया था, वो सब समझाने की कोशिश करता हूँ कि क्या-क्या हमने आपको बताया था। मैंने कहा कि मूल्य में वृद्धि है, ये बात समझ में आ गया। कीमतों में समान स्तर में वृद्धि जो समय के साथ बनी रहती है, यानी कुछ समय तक बने रह जाए तो वो क्या है? मुद्रास्फीति है। इंग्लिश हिंदी दोनों में लिखा हुआ है। मुद्रा के मूल्य में कमी होना, यानी कि मुद्रा की क्रय शक्ति में कमी होना, और मुद्रा के मूल्य जिसको हम वैल्यू कहते हैं, वैल्यू ऑफ द करेंसी, ये बात आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। तो मुद्रा के मूल्य में कमी होना जो है ना, ये क्या है? मुद्रा स्फीति है, याद रखिएगा।
और जब कीमत अपने समान स्तर से समय के साथ गिर रहा हो तो अपस्फीति है, यानी कि मुद्रा स्फीति का ये रिवर्स है, यानी कि उल्टा है, उल्टा है, क्या है, अपस्फीति। जब कीमत क्या हो, गिरने लगे, कीमत क्या हो, गिरने लगे तो अपस्फीति है, ठीक है, अपस्फीति है। चलिए ठीक है, मुद्रास्फीति का अध्ययन जो है ना, मुद्रास्फीति का अध्ययन सूक्ष्म अर्थशास्त्र में नहीं होता है बेटा, ये अध्ययन जो है ना मैक्रो इकोनॉमिक्स के अंतर्गत आते हैं मुद्रास्फीति का अध्ययन। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा, ये सूक्ष्म नहीं होगा, यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे मैक्रो होगा, ठीक है ना, मैक्रो होगा। यहाँ पर भी मैंने माइक्रो लिखा नहीं, सॉरी मैक्रो होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इन्फ्लेशन का जो हम अध्ययन करते हैं वो किसमें करते हैं, मैक्रो इकोनॉमिक्स में करते हैं, ये बात ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए, मुद्रास्फीति की दर को मूल सूचकांकों के आधार पर दो प्रकार के होते हैं। जैसे कि जो मुद्रास्फीति मापने का जो तरीका है उसको दो प्रकार से अपने देश में मापते हैं। एक होता है सीपीआई, सीपीआई हालांकि ये नीचे लिखा हुआ है, आप परेशान होने की जरूरत नहीं है, और एक होता है एमपीआई, ठीक है ना। सीपीआई होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और एमपीआई होता है, सॉरी डब्ल्यूपीआई, डब्ल्यूपीआई होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स, सीपीआई होता है कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स और डब्ल्यूपीआई होता है होलसेल प्राइस इंडेक्स। इसको भी आप एक बार ध्यान में रखेंगे, ठीक है ना। चलिए, तो हमने क्या बताया कि दो तरीके से इसको मापा जाता है। अब जब इसको आगे पढ़ना शुरू करेंगे सीपीआई और डब्ल्यूपीआई को, हालांकि उतना डीप हमको जाने की जरूरत नहीं है, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये यहाँ पे रेलिवेंट है, लेकिन जब सीपीआई की बात करते हैं तो कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स में और भी इसके सब पार्ट्स हैं, जिसमें consumer, consumer price index industrial worker के लिए है या कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स मजदूरों के लिए है। तो ये अलग अलग तरीके के इसके सब कैटेगरीज बनाया हुआ है, चार पांच सीपीआई के आ, आ, क्या बोलते हैं, सब कैटेगरीज है। डब्ल्यूपीआई होलसेल प्राइस इंडेक्स है और मैं मुख्य रूप से डब्ल्यूपीआई को ही हम लोग प्रयोग में लेते हैं या भारत सरकार प्रयोग में लेते हैं। चलिए, हम लोग आगे बात कर रहे थे किसके, इन्फ्लेशन के बारे में, तो हमने ये सारी बातें आपको बता दिया है। अब आगे बढ़ते हैं <clears throat> इन्फ्लेशन को लेकर के, और हम लोग बात करते हैं कि रीजन बिहाइंड द इन्फ्लेशन, यानी कि reason responsible for the inflation, मुद्रास्फीति के होने के कारण क्या है, मुद्रास्फीति किस कारण से होता है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। इसमें हम दो प्रकार के कारण मुख्य रूप से देखते हैं। एक देखते हैं डिमांड पुल इन्फ्लेशन, यानी कि मांग जनित मुद्रास्फीति, और एक देखते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, यानी कि लागत जन्य मुद्रास्फीति। अब यहाँ पे आपको ध्यान ये देना है कि डिमांड पुल इन्फ्लेशन और कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन ये होता क्या है, क्या कहानी है, और बाकी जितने भी आप इन्फ्लेशन के जो कारक होते हैं आपको इसमें दिखाई देगा। देखिए, सबसे पहले डिमांड पुल इन्फ्लेशन के बारे में बात करते हैं। बड़ा ध्यान से आप समझिएगा डिमांड पुल इन्फ्लेशन को, ठीक है ना। देखिए, मांग या तो मार्केट में बढ़ जाए, मांग बढ़ जाए मार्केट में, या मांग स्थिर रहे, मांग स्थिर रहे, या तो मांग बढ़ रहा है यानी डिमांड बढ़ जाए किसी वस्तु का या किसी सर्विसेज का, या डिमांड स्थिर रहे। और इसके परिप्रेक्ष्य में, इसके परिप्रेक्ष्य में यहाँ पे कॉमा दे रहा हूं, मांग बढ़ जाने के परिप्रेक्ष्य में जो सप्लाई है यानी कि जो पूर्ति है, पूर्ति पूर्ति है वो स्थिर रहे। क्या रहे? स्थिर रहे, पूर्ति स्थिर रहे। ध्यान में रखिएगा इस बात को, मैं अच्छे तरीके से बात कर रहा हूं। और अगर मांग स्थिर है तो पूर्ति कम हो, पूर्ति कम हो। अगर ये हालात है तो मुद्रा स्फीति हो जाएगा। मैंने क्या कहा, मैंने लिखा हुआ है, अब आप अच्छे से देख लीजिए कि अगर मांग बढ़ जाए और पूर्ति जितना हो उतना ही रहे तो फिर इन्फ्लेशन हो जाएगा। लेकिन अगर मांग स्थिर रहे, मतलब जितना मांग उतना रहेगा, लेकिन पूर्ति कम हो जाए तो फिर से इन्फ्लेशन हो जाएगा। अगर इसको अगर हम अच्छे तरीके से समझे, हम डिमांड पुल इन्फ्लेशन की बात करें, इसको और अच्छे तरीके से समझे तो इसके कंडीशंस और इसके होने वाले कारकों के ऊपर हम यहाँ पे बात करेंगे आपके साथ बोर्ड पे, ठीक है। और बोर्ड पर देखते हैं क्या बात करते हैं। देखिए मैंने क्या कहा, डिमांड डिमांड पुल इन्फ्लेशन, यही बात मैंने कहा, ठीक है ना। आ, क्या बोलते हैं, मांग जन इन्फ्लेशन। और इसमें मैंने कहा कि अगर डिमांड, ध्यान रखिएगा, अगर डिमांड बढ़ जाए और यहां पे एंड लिखा हुआ है, और सप्लाई सप्लाई स्थिर रहे, स्थिर रहे, ठीक है, मतलब कि कांस्टेंट रहे, कांस्टेंट, ठीक है, तो उस स्थिति में आप देखिएगा मुद्रास्फीति बढ़ जाएगा। दूसरा कंडीशन यह है कि अगर डिमांड डिमांड अगर डिमांड स्थिर रहे यानी कि कांस्टेंट रहे, जैसा है वैसा ही रहे, ठीक है, एंड एंड अगर सप्लाई सप्लाई जो है ना गिर जाए, गिर जाए तो भी मुद्रास्फीति बढ़ जाएगा। और ये दोनों ही डिमांड मुद्रास्फीति कहलाएगा। दोनों ही कौन सा मुद्रास्फीति कहलाएगा? डिमांड मुद्रास्फीति कहलाएगा। इस बात को याद रखिएगा बड़ा अच्छे तरीके से। एग्जाम्पल बहुत है, बहुत है एग्जाम्पल, और मैं आपको एग्जाम्पल देना शुरू करता हूं। और ध्यान रखिएगा जो एग्जाम्पल दूंगा एग्जाम का क्वेश्चन बनेगा, तो मेरे एग्जाम्पल को बड़े ध्यान से देखिएगा। चलिए पहला एग्जाम्पल समझाने के लिए देखिए, अगर यहां पे ध्यान दीजिएगा, बड़ा ध्यान समझिएगा, शादी विवाह के मौसम में, शादी विवाह के मौसम में यानी कि स्पेशल ओकेजन जो होता है ना, ठीक है, शादी विवाह के मौसम में स्पेशल ओकेजन, स्पेशल ओकेजन, ठीक है, शादी विवाह के मौसम में बैंड बाजों का जो बैंड बजाता है उसका जो है ना डिमांड बढ़ जाता है। उसका डिमांड क्या होता है? बढ़ जाता है। लेकिन जितना बैंड वाला है उतना ही बैंड रहेगा, ठीक है ना, बैंड वाला तो लगभग उतना ही रहेगा, डिमांड उसका बढ़ जाता है। तो क्या होता है, बैंड वालों का कीमत भी बढ़ जाती है, बैंड वालों की क्या होती है, कीमत बढ़ जाती है। उसी तरीके से कुछ स्पेशल ओकेजन है, जैसे मेहंदी लगाने वाला, मेहंदी लगाने वाला करवा चौथ के समय उसका डिमांड बढ़ जाता है तो उसकी भी रेट बढ़ जाती है। सिंपल पॉइंट है, ठीक है। आम दिनों में वो जो बैंड बजाने वाला उसको देखना अपने दुकान के सामने खड़ा होकर के अपने आप बैंड बजाते रहेगा, कुछ से कुछ गाते रहेगा, क्योंकि वो एक तरीके का अपना रिहर्सल या फिर कस्टमर को आकर्षण करने का एक तरीका है, अपने मन से बजा रहा है, बजा रहा है, बजा रहा है। लेकिन जब आप बोलेंगे उसको बजाने के लिए तो पैसा मांगेगा शादी विवाह में, और चूंकि शादी विवाह में जानते हैं उसका जो है ना डिमांड बहुत ज़्यादा होता है, तो वो क्या करेगा, अपना रेट बढ़ा देगा। देखो अब यहां पे अगला पॉइंट है कि अगर डिमांड कांस्टेंट है, इसका एग्जांपल तो समझ में आ गया, मांग कांस्टेंट है लेकिन सप्लाई किसी वजह से कम हो गया, सप्लाई अगर कम हो गया तो फिर से महंगाई बढ़ जाएगा, फिर से क्या हो गया, महंगाई बढ़ जाएगा। अच्छा ठीक है, अगला देखिए पॉइंट, मान के चलो कि स्पेशल कोई प्रोडक्ट है, स्पेशल प्रोडक्ट, ठीक है, स्पेशल प्रोडक्ट, यहां पे दूसरा पॉइंट काम आएगा, ठीक है, या पहला पॉइंट दोनों काम आ सकता है। स्पेशल प्रोडक्ट का मतलब होता है स्पेशल ओकेजन में, जैसे कि अगर आ, कोई आ, पर्व त्योहार है और उस पर्व त्योहार में अगर कोई फल का, जैसे कि छठ पर्व में केले का बड़ा महत्व है, छठ पर्व में बनाना का बड़ा महत्व है, ठीक है, बनाना का, ये स्पेशल प्रोडक्ट हो गया। और स्पेशल ओकेजन यानी कि छठ पर्व लिख देता हूं, छठ पर्व, तो छठ पर्व में केले का बड़ा महत्व है। तो आप वहां देखेंगे मरा सा मरा जो केला का एक पूरा, उसको हम लोग घर बोलते हैं, वो जो रहेगा वो बहुत महंगा बिकेगा, बहुत महंगा बिकेगा। और फिर कल हो करके ही फिर उसका कोई पूछने वाला नहीं है, उसका रेट एकदम कम हो जाएगा, ये बात हम भी जानते हैं। लेकिन जब तक छठ पर्व का पूरी कहानी चलती रहेगी तीन चार दिनों तक, तब तक बनाना का मांग जो है ना एकदम आसमान पे रहेगा, एकदम क्या रहेगा, आसमान पे रहेगा। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, डिमांड और सप्लाई आपके क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन को बड़ा प्रभावित करता है, ठीक है। चलिए एक अगला पॉइंट इसमें देखिएगा कि अगर मेरी बात को समझ समझ लीजिएगा, ये डिमांड हो गया और ये सप्लाई के हिसाब से बात कर लिया, मांग किस तरीके से बढ़ता है वो। उसी तरीके से अगर विंटर सीजन की बात करें, विंटर सीजन की, या फिर अगर हम समर सीजन की बात करें, समर सीजन की, ठीक है, तो इन सीजन में क्या होता है कि कुछ स्पेशल प्रोडक्ट का, कुछ स्पेशल कपड़ों का, कुछ स्पेशल क्या बोलते हैं, जो उपयोग की चीजें हैं उसकी डिमांड बढ़ या घट जाती है, तो उसी के हिसाब से भी इसकी महंगाई बढ़ती या घटती है। ये बात भी आप ध्यान में रखिएगा। तो जब डिमांड पुल इन्फ्लेशन की बात करते हैं तो नाम ही समझ में आ रहा है कि मांग है, मांग यानी कि मांग है और मांग बढ़ गई है, ठीक है ना, समझ में आ गया। चलिए अगला पॉइंट, इसके कारक बताते हैं, यानी कि हम कारक के बारे में बात कर रहे थे तो आगे हम कारक बताते हैं कि इसका और कारक क्या है, ठीक है ना।
चलिए, इसका और कारक है कि अगर सैलरी इंक्रीज हो तो डिमांड बढ़ जाती है। सैलरी, अगर सैलरी इंक्रीमेंट हो तो डिमांड बढ़ जाएगी, सैलरी इंक्रीमेंट, ठीक है, अगर सैलरी इंक्रीमेंट हो तो डिमांड बढ़ जाएगी। अगर गवर्नमेंट राजकोषीय नीति यानी कि जो डेफिसिट फाइनेंसिंग बोलते हैं, अगर राजकोषीय नीति को फाइनेंस करने के लिए गवर्नमेंट अगर खर्चा बढ़ा दे तो गवर्नमेंट के एक्सपेंस अगर बढ़ जाए, गवर्नमेंट का एक्सपेंडिचर, तो भी महंगाई बढ़ जाती है, ठीक है, सैलरी इंक्रीमेंट तो भी महंगाई बढ़ जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर हम किसी और प्रकार के एक्सपेंसेस की बात करें तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, जैसे कि आप देखते हैं आ, क्या बोलते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा सीआरआर, एसएलआर और रेपो रेट जैसे चीजें प्रैक्टिसेस में लाई जाती है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। तो जब ये चीजें प्रैक्टिसेस में लाई जाती है तो वहां पर क्या ध्यान दीजिएगा आप कि अगर सीआरआर या एसएलआर या रेपो रेट आरईपीओ या रिवर्स रेपो रेट आरईपीओ या एमएसएफ, इनमें से कोई भी कोई भी नीतिगत इंस्ट्रूमेंट का अगर रेट को आप बढ़ा देते हैं, रेट को आप बढ़ा देते हैं तो इन्फ्लेशन घट जाता है, और रेट को अगर आप घटा देते हैं तो इन्फ्लेशन बढ़ जाता है। बात समझ में आ रही है? चलो आगे बढ़ते हैं। अभी मैं अब इसको और अच्छे से समझाऊंगा अभी एक मिनट के अंदर में, ठीक है, एक मिनट के अंदर में। चलिए एक मिनट के अंदर में हम आपको समझाएंगे। तो हम आपको क्या बता रहे थे कि डिमांड पुल इन्फ्लेशन क्या होता है, तो उत्पादन के समान स्तर पर उपभोक्ता का अतिरिक्त क्रय शक्ति का सृजन करना डिमांड पुल इन्फ्लेशन। ये कैसे होगा? तो मैंने आपको बताया ये कैसे होगा। मैंने कहा वेतन में बढ़ोतरी, तो देखो वेतन में बढ़ोतरी हो गया। घाटे का वित्त पोषण जिसको हम डेफिसिट, डेफिसिट फाइनेंसिंग बोलते हैं, राजकोषीय घाटे का हम यहाँ पे फाइनेंसिंग किए। कराधान में कमी, अगर कर में कमी हो गया, टैक्स में कमी हो गया तो डिमांड पुल इन्फ्लेशन हो जाएगा, क्योंकि इन सारे चीजों से मार्केट में पैसा का इनफ्लो हो जाता है, मार्केट में पैसा आ जाता है। चलिए ठीक है, अब थोड़ा सा हम इसको अलग तरीके से समझाते हैं और मेरे तरीके पे आओ, बड़ा तर, अच्छे तरीके से। वो मेरा तरीका यह है कि चाहे कुछ हो जाए, चाहे कुछ हो जाए, अगर बाजार में पैसा आ गया है ना, अगर बाजार में पैसा आ गया, किसी भी तरीके से बाजार में पैसा आ जाए, ठीक है, मार्केट में, मार्केट में, तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। अब आप कहिएगा मार्केट में पैसा कैसे आएगा, तो देखो ये पैसा है और मार्केट में पैसा कैसे कैसे आएगा वो हम आपको बताते हैं। और ये जो अभी मैं बता रहा हूं ये आपका रामबाण होगा। ये क्या होगा? रामबाण, याद रखना। तो मार्केट में देखो कैसे कैसे पैसे आएंगे। पहला, सैलरी में इंक्रीमेंट, सैलरी बढ़ गया, पैसे आ जाएंगे, ठीक है। डेफिसिट फाइनेंसिंग, डेफिसिट फाइनेंसिंग में अगर पैसा गवर्नमेंट डाल दिया तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे, ठीक है। चलो टैक्स में, टैक्स में डिक्रीमेंट कर दिया तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे। मार्केट में ये सब पैसा आने का तरीका होता है, ठीक है। अगर सी आर आर में कमी कर दिया तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे, अगर एस एल आर में कमी कर दिया तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे, अगर रेपो रेट में आ, कमी कर दिया तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे, अगर रिवर्स रेपो में क-, ए, ए, क्या बोलते हैं कमी कर दिया तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे, अगर एमएसएफ में कमी कर दिया तो भी इन्फ्लेशन बढ़ जाएंगे। यानी कि ये सारे कारक है जो इन्फ्लेशन को आपको बढ़ा देगा। आपके सैलरी इंक्रीमेंट हो जाए या मार्केट में डेफिसिट फाइनेंसिंग से पैसा आ जाए या टैक्स को कम कर दिया जाए, तो ये सारे जो कारक है ये मार्केट में पैसा को क्या करेगा, डाल देगा। मैं फिर से बताऊं, ये सारे कारक मार्केट में पैसा क्या करेगा, डाल देगा। और जब मार्केट में पैसा डाल देगा तो मैं दूसरा कलर ले लेता हूं और ये कलर कहता है कि इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन क्या होगा बेटा, इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा। और इसको अपने कॉपी में लिख लेना कि इन कारकों से इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। एरो ऊपर होने का मतलब है कि बढ़ा देना और एरो नीचे होने का मतलब है कि घटा देना। और एग्जाम में क्वेश्चन यहां से आए हैं, यहां से आए हैं, सबसे आए हैं। क्या पूछेगा क्वेश्चन वो भी मैं बताता हूं कि अगर सी आर आर को, आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी में सी आर आर को अगर कम कर दिया जाए तो इन्फ्लेशन पे क्या असर होगा, तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। क्योंकि सी आर आर एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसके द्वारा रिजर्व बैंक में भारतीय बैंक या जो बैंक है वो कुछ पैसा डालती है एक सिक्योरिटी के रूप में, ठीक है ना। अगर उसके परसेंटेज में कमी कर दिया जाए तो इसका मतलब है कि उसको पैसा कम डालना पड़ेगा, और जब कम डालना पड़ेगा तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा क्योंकि उसके पास पैसा लगाने के लिए ज़्यादा हो जाएगा। इसको समझाएंगे हम अभी और अच्छे तरीके से, लेकिन पहले ये एक बार आप नोट कर लीजिए। और कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन को बता दे तो और क्लियरिटी आएगी। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन, तो डिमांड पुल इन्फ्लेशन में हमने बताया कि डिमांड बढ़ जाए, चाहे किसी भी तरीके, चाहे स्पेशल ओकेजन हो, स्पेशल ओकेजन के कारण स्पेशल प्रोडक्ट हो, या फिर आपकी सैलरी इंक्रीमेंट हो जाए, या फिर जो सीजन्स के चेंज होने के वजह से कोई डिमांड में परिवर्तन हो, तो अगर किसी भी तरीके से डिमांड बढ़ जाए तो आपके आ, क्या बोलते हैं, और सप्लाई कांस्टेंट रहे तो इन्फ्लेशन हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग बात करते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन का। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन में क्या देखते हैं वो मैं बताता हूं। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन में देखिए, किसी भी उत्पाद के उत्पादन लागत बढ़ जाती है, यहाँ पे उत्पादन लागत, दोनों में अंतर है, ध्यान में रखिएगा। और ये उत्पादन लागत कैसे बढ़ती है दोनों में देखिएगा। कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन कहता है कि जैसे ये जो मार्कर है या ये जो पेन है, इसको बनाने में अगर पैसा जो लगता है पहले दस रुपया, अब अगर इसको बनाने में लगेगा बीस रुपया, तो इसका मतलब है कि मार्केट में ये कम से कम पच्चीस रुपया में बिकेगा डायरेक्ट टैक्स वैक्स लेकर के, तो इसकी कीमत क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। एग्जाम्पल के तौर पे मैं पेन को लिया तो पेन लिखता हूं, अगर इस पेन को बनाने में दस रुपया लगता था और तीन चार पाँच रुपया प्रॉफिट और टैक्स वगैरह लेकर के अगर इसको हम पंद्रह रुपया में बेचते थे पहले, अब क्या हुआ, इसकी लागत बढ़ गई, यानी कि इसके प्लास्टिक की कीमत बढ़ गई, या फिर इसके नींव की कीमत बढ़ गई, या फिर आप जो मजदूर बनाता है मजदूर की सैलरी बढ़ गई, या जो रॉ मटेरियल आता है उस वो बढ़ गया, या कच्चा तेल की कीमत बढ़ गई, या जो एनर्जी कंज्यूम होता है उसकी कीमत बढ़ गई, तो उन सब से इसकी कीमत अगर पेन को बनाने में ही अगर पंद्रह रुपया खर्चा हो गया तो पाँच रुपया इनडायरेक्ट टैक्स और टैक्स और सैलरी वगैरह और बाकी खर्चों को लेकर के अगर पाँच या सात रुपया भी लिख देते हैं तो सात पाँच बारह, अब पंद्रह रुपया का पेन कितना में बिकेगा बेटा, बाईस रुपया में बिकेगा, क्योंकि इसके बनाने में ही खर्चा हो गया। देखो इसको बनाने में पहले दस रुपया लगता था, अब कितना रुपया लग रहा है, पंद्रह रुपया लग रहा है, तो इसको बनाने में ही खर्चा बढ़ गया, पक्का। अब अगला पॉइंट यह है कि ये बनाने में खर्चा किस कारण से बढ़ेगा, किस कारण से बढ़ेगा। तो देखो मैंने यहाँ पे कुछ कारण लिखा है और आपको मैं समझाऊंगा अभी। वेतन के मजदूरी में बढ़ोतरी हो गई, कच्चे माल की कीमत में बढ़ोतरी हो गई, प्रौद्योगिकी वगैरह में कुछ गड़बड़ी हो गया, तो फिर इसकी कीमत बढ़ जाएगी। अब इसको और मैं इसमें का, आ, क्या बोलते हैं, चाहता हूं कि मैं कुछ आपको और इसमें लिखूं, यानी कि इसके और कारक लिखूं कि क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो देखो कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन में क्या-क्या कारक हो सकते हैं कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन में, ठीक है। क्यों कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन आपको काम करेगा, कैसे ये आपके महंगाई को बढ़ाता है, वो जरा गौर से देखना, बहुत गौर से। अब बड़े तरीके से हम आपको बताते हैं कि क्या होता है। देखो पहला, सैलरी अगर इंक्रीज हो गया तो देखो सैलरी वहां भी इंक्रीज कर रहे थे, यहां भी इंक्रीज कर रहे थे, तो वहां जब सैलरी इंक्रीज कर रहे थे डिमांड पुल इन्फ्लेशन में, तो उससे डिमांड बढ़ रहा था, जेब में पैसा होगा, लोग मार्केट में जाएंगे, सामान खरीदेंगे, डिमांड बढ़ जाएगा, ठीक है। और फिर आ, आ, क्या बोलते हैं, डिमांड बढ़ेगा तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगी। यहां पर सैलरी का क्या है कि कंपनी का मालिक अपनी एम्प्लॉय को सैलरी देगा, तो सैलरी में जो इंक्रीमेंट किया वो इंक्रीमेंट कंपनी का मालिक अपने घर से देगा क्या? नहीं, वो प्रोडक्ट पर उसको क्या कर देगा, रख देगा प्रोडक्ट पर, और प्रोडक्ट से निकाल करके वो आपको देगा, तो प्रोडक्ट की जो लागत है वो अपने आप क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। जब लागत बढ़ जाएगी तो सैलरी इंक्रीमेंट करने से लागत बढ़ जाएगी, तो लागत बढ़ जाएगी तो आपको महंगा सामान मिलेगा, तो सैलरी हो गया। दूसरा, वहां देखे थे कि टैक्स में डिक्रीमेंट होने के कारण इन्फ्लेशन बढ़ रहा था। यहाँ टैक्स अगर इंक्रीज होगा तो भी इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा, क्योंकि टैक्स अगर इंक्रीज होता है किसी चीज़ पे तो फिर वहाँ पे जो पेन बनाने वाला मालिक है वो इसी पे पैसा रख डाल करके आपसे पेन महंगा बेचेगा। जीएसटी, ठीक है, देख रहे हो ना, पहले टैक्स कुछ और था, अभी टैक्स हो गया, तो क्या अपना घर से व्यापारी सब दे रहा है टैक्स? नहीं, आपसे लेकर के गवर्नमेंट को दे रहा है। लास्ट में अंतिम रूप से टैक्स पेयर आप ही हैं। जब इनडायरेक्ट टैक्स की बात करते हैं तो आप हैं अंतिम रूप से टैक्स पेयर, तो ये बात याद रखिएगा। ये बात हो गया। या फिर अगर देखिए रॉ मटेरियल की कीमत बढ़ गई, रॉ की कीमत बढ़ गई, price of raw, price of raw की कीमत बढ़ गई, तो भी आप देखिएगा इसकी कीमत क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। अगर एनर्जी, जो एनर्जी लगता है किसी भी इंडस्ट्री को चलाने के लिए, चाहे वो कोयला लगे, यानी कि चाहे वो तापीय बिजली हो, चाहे वो आ, क्या बोलते हैं सौर बिजली हो, चाहे वो किसी प्रकार का बिजली हो, एनर्जी तो लगेगा ना, चाहे वो पेट्रोलियम हो चाहे वो डीजल हो, तो एनर्जी का अगर रेट में इंक्रीमेंट हो गया तो इसका लागत बढ़ जाएगा, तो फिर से इन्फ्लेशन हो जाएगा। ध्यान रखिएगा। तो ये सारे जो कहानी है जो कि यहाँ पे आप दिखाई दे रहा है, ये कॉस्ट पुश इन्फ्लेशन के कारक है। तो कॉस्ट पुश में क्या होगा, किसी भी प्रोडक्ट के बनाने की जो कीमत है वो बढ़ जाएगी, और डिमांड पुल में क्या होगा, मार्केट में मांग बढ़ जाएगी। यही है दोनों में डिफरेंस, जिसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। और चूंकि मैंने वहां पर भी पूरा लिस्ट बता दिया था, यहां पर भी तीन चार लिस्ट बता दिया हूं, तो आप इसको अपने कॉपी में लिखेंगे, अपने नोट्स में इसको जरूर ऐड करेंगे। चलो ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं टाइप्स ऑफ इन्फ्लेशन के बारे में। टाइप्स ऑफ इन्फ्लेशन के बारे में सबसे पहला है लो इन्फ्लेशन। जब हम लो इन्फ्लेशन की बात करते हैं तो इसी को बोलता है क्रीपिंग इन्फ्लेशन या क्रोलिंग इन्फ्लेशन। हिंदी में भी लिखा हुआ मिल जाएगा, कोई बात नहीं है। इसका रेंज तीन परसेंट से कम होगा, यानी कि जो लो इन्फ्लेशन होता है वो तीन परसेंट से कम होता है, और ये इकोनॉमी के लिए क्या होता है, अच्छा होता है, इकोनॉमी के लिए गुड होता है। एक होता है वॉकिंग इन्फ्लेशन, वॉकिंग यानी कि चलता हुआ इन्फ्लेशन, इसको बोलते हैं रेंगता हुआ इन्फ्लेशन, रेंगता, और ये है चलता हुआ इन्फ्लेशन, चलता। तो अगर चलता हुआ इन्फ्लेशन की बात करें तो इसका रेंज होगा थ्री परसेंट से फाइव परसेंट। क्या होगा रेंज? थ्री परसेंट से फाइव परसेंट। और डेवलपिंग कंट्री के लिए ये अच्छा होता है, मतलब और इन्फ्लेशन भी अच्छा होता है। ये बात हमें फिलिप्स कर्व साहब ने सबसे पहले बताया था, तो वो बात भी मैं आपको बताऊंगा कि इन्फ्लेशन किस तरीके से अच्छा होता है। ठीक है, चलिए उसके बाद है रनिंग इन्फ्लेशन। रनिंग इन्फ्लेशन ये क्या होता है, इसका रेंज दस परसेंट से बीस परसेंट होता है, और ये बिल्कुल ही आपके इकोनॉमी के लिए अच्छा नहीं होता है। आपकी इकोनॉमी एकदम धाराशाही हो सकती है, हो जाएगी अगर नीतिगत ध्यान नहीं दिया जाए तो रनिंग इन्फ्लेशन में। लेकिन इन दोनों इन्फ्लेशन में कहीं ना कहीं एक बेहतर होता है, क्योंकि लो इन्फ्लेशन को तो सारे इकोनॉमी के लिए अच्छा माना जाता है, आ, क्या बोलते हैं, वॉकिंग इन्फ्लेशन को डेवलपिंग कंट्री के इकोनॉमी के लिए अच्छा माना जाता है। कैसे, हम अभी तुरंत बताएंगे, पहले हम इसको बता दें।
गैलोपिंग इन्फ्लेशन मतलब उछलता हुआ, चलता हुआ, सॉरी उछलता हुआ, दौड़ता हुआ इन्फ्लेशन जिसको हम बोलते हैं। ये दौड़ता हुआ ये है, सॉरी दौड़ता हुआ ये है, ये है उछलता हुआ। क्या है? उछलता हुआ इन्फ्लेशन, कूदता हुआ जिसको बोलते हैं, कूदता हुआ इन्फ्लेशन। ये बहुत ज़्यादा हाई इन्फ्लेशन है, इसकी डिजिट काफ़ी ऊपर होता है, 20% से ज़्यादा है। और अभी आप देखिए वेनेजुएला में इसी प्रकार के इन्फ्लेशन है, या फिर आप चले जाइए जिम्बाब्वे वगैरह में इसी प्रकार की इन्फ्लेशन दिखाई दे रहा है। मतलब ये इन्फ्लेशन का एक भयानक रूप है जो पूरी इकोनॉमी को बर्बाद कर देती है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। चलिए यहाँ पे एक और इन्हीं चीज़ों से मेरे अंदर एक कॉन्सेप्ट आया है जो कि मैं आपको बता दूं, जो आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है ना। वो ये है, ध्यान में रखिएगा कि अगर किसी भी अर्थव्यवस्था में बड़ा नोट है, मेरी बात को यहाँ पे बड़े गौर से समझिएगा और मेरी बात अगर समझ में आ जाए तो फिर वो बड़ा काम करेगा। अगर किसी अर्थव्यवस्था में बहुत बड़ा नोट बन रहा है, दस हज़ार का नोट, पंद्रह हज़ार का नोट, और वो नोट मार्केट में इजीली एक्सचेंज हो जा रहा है, तो उस देश की इकोनॉमी की हालत बहुत खराब है। और अगर किसी देश में बड़ा नोट है लेकिन वो इजीली एक्सचेंज नहीं हो रहा है, पहले तो बहुत बड़ा नोट नहीं होना चाहिए, और इजीली एक्सचेंज नहीं हो रहा है, तो उस देश की इकोनॉमी ठीक है। दूसरे अर्थ में अगर हम बात करें तो अगर किसी देश में, ध्यान रखना मेरी बात को अच्छे तरीके से, अगर किसी देश में सिक्के चल रहे हैं तो इसका मतलब है कि उसकी इकोनॉमी अच्छी है, छोटे सिक्के छोटे दाम के कीमत के। तो ये जो पॉइंट है इसको बड़े अच्छे से देखिएगा और इसको अगर मैं समझाऊं तो देखो, अगर आपके देश में एक रुपया का सिक्का चल रहा है तो इसका मतलब आपकी इकोनॉमी अभी सही है। और अगर आपके देश में दो हजार रुपया का नोट अगर आपके जेब में है, मैं आपके कंट्री की बात कर रहा हूं और उस कंट्री का नाम है इंडिया, जो मेरा भी है, अगर आपके जेब में दो हजार रुपया का नोट है तो इसका मतलब है कि तुम गरीब हो। जानते हो क्यों? क्योंकि दो हजार का नोट तुमसे क्या होगा, एक्सचेंज यानी कि भजेगा नहीं, दो हजार का नोट का खुला नहीं होगा। और अगर खुला नहीं हुआ इसका मतलब आपका इकोनॉमी बढ़िया है। उल्टा नहीं बोल रहा हूं मैं, सही बोल रहा हूं। क्यों इकोनॉमी बढ़िया है? क्योंकि 2000 के नोट आसानी से खुला नहीं हो पा रहा है, इसका मतलब कीमत नियंत्रण में है। और अगर कीमत अनियंत्रित हो जाए तो 2000 रुपया में एक जो है ना एक किलो चावल मिलेगा। तब 2000 का नोट छोड़ो, 10000 का भी नोट लेके जाओगे तो दुकान वाला खट से खुला कर देगा, और जब खट से खुला कर देगा तो इसका मतलब इकोनॉमी बढ़िया नहीं है।
तो मेरी बात को बड़ा गौर से समझिएगा, जब आदमी, जब बड़ा नोट यानी कि अपने यहाँ सबसे बड़ा नोट 2000 का है और उसको खुला कराने में आपको परेशानी हो रही है, तो इसका कि मार्केट में कीमत कंट्रोल में है, ठीक है ना। वेनेजुएला वगैरह में, जिम्बाब्वे वगैरह में ऐसा है कि दो दो लाख रुपया का नोट बन रहा है, पंद्रह पंद्रह बीस बीस पचास पचास हज़ार का नोट बन रहा है, और पचास हज़ार के नोट में, साठ हज़ार के नोट में चार अंडे, दस अंडे, पंद्रह अंडे खरीदा के आ रहे हैं। तो इसका मतलब है कि उसकी इकोनॉमी की हालत बहुत ज़्यादा मतलब क्रैश होने वाली स्थिति में, समझ लेना, ठीक है। तब हम आगे पढ़ाते हैं। चलिए, हाइपर इन्फ्लेशन, ये इन्फ्लेशन का एक ऐसा रूप है जो जिम्बाब्वे वगैरह की बात हम लोगों ने किया, बहुत ज़्यादा इन्फ्लेशन है। एक होता है बॉटल नेक इन्फ्लेशन, इसमें क्या होता है कि सप्लाई गिरती है और डिमांड सेम लेवल पे रहता है, तो ऐसे में इन्फ्लेशन हो जाता है, जिसको हम बॉटल नेक इन्फ्लेशन कहते हैं। जो बात हमने डिमांड पुल इन्फ्लेशन में पहला बताया था, मैंने क्या कहा था पहला और दूसरा, कि डिमांड स्थिर रहे लेकिन सप्लाई गिर जाए तो भी इन्फ्लेशन हो जाएगा, और ये बॉटल नेक इन्फ्लेशन है। एक होता है कोर इन्फ्लेशन, इसमें क्या होता है, कोर इन्फ्लेशन में गुड्स और सर्विसेज को इंक्लूड करते हैं, लेकिन एनर्जी और this inflation price rise in all goods and services, लेकिन एनर्जी और फूड के आर्टिकल को आ, क्या बोलते हैं, इसमें इंक्लूड नहीं करते हैं, तो ये कोर इन्फ्लेशन है। यानी कि कोर इन्फ्लेशन में हम एनर्जी और फूड को के आइटम को इंक्लूड नहीं करते हैं, ठीक है, तो ये कोर इन्फ्लेशन है। बोटलनेक इन्फ्लेशन समझिएगा फिर से एक बार कि आपके डिमांड जो है ना एकदम यहाँ रहेगा, लेकिन सप्लाई जो ऐसे था वो यहाँ आ जाएगा, तो महंगाई बढ़ जाएगी, ठीक है, क्योंकि too many people chasing too little goods, बहुत सारे लोग जो है ना बहुत कम चीज़ों को खरीदना चाहते हैं, तो अपने आप कीमत बढ़ जाएगी। पचास गो अंडा है, खरीदने के लिए दस हज़ार लोग हैं, एक एक अंडा को एक एक हज़ार रुपया में बेचेगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। तो हम लोगों ने इन्फ्लेशन के इस पॉइंट को भी देख लिया, और यही बात हिंदी में भी लिखा हुआ है, ये बात आप समझिएगा। अब चलते हैं आगे, और ये आगे है बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट, ये दोनों एग्जाम में क्वेश्चन कई बारी बना है, दोनों के दोनों, तो दोनों के दोनों को हम यहाँ पे एक बार समझाते हैं कि कितना इंपॉर्टेंट है ये, इस बात को आप समझिए। पहला है स्टैगफ्लेशन। इसमें क्या होता है कि इन्फ्लेशन भी हो और रिसेशन भी हो तो ये स्टैगफ्लेशन है। Inflation plus recession equals to stagflation, ठीक है, यानी कि महंगाई भी हो और मंदी भी हो, जो कि नॉर्मली नहीं होता है, नॉर्मली नहीं होता है, तो नॉर्मली क्या होता है वो हम अभी बताएंगे। तो नॉर्मली नहीं होता है तो वो स्टैगफ्लेशन है।
फिलिप्स कर्व क्या कहते हैं वो मैं आपको बताता हूं। फिलिप्स कर्व साहब, फिलिप्स कर्व कैसे आप कहते हैं कि एक अर्थव्यवस्था में मुद्रा स्फीति और बेरोजगारी के बीच में क्या संबंध है, और वो संबंध ये बताते हैं कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट है। कैसे इन्वर्सली प्रोपोर्शनेट है वो जरा हम आपको बताते हैं, एक थोड़ा सा मैप बना करके, एक एक फिगर से, एक स्केल से हम आपको बताते हैं। देखिए ये यहाँ पे जीरो है, ठीक है, और ये एक्सिस वगैरह आपको समझ में आता है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक वाइट कलर का लूँगा और इसको मैं कुछ इस तरीके से करने की कोशिश करूँगा, इस तरीके से, ठीक है, पक्का। चलिए उसके बाद यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, फिलिप्स साहब क्या कहते हैं, फिलिप्स साहब कहते हैं कि ये इन्फ्लेशन है, ये इन्फ्लेशन है और ये अनएम्प्लॉयमेंट है, ये अनएम्प्लॉयमेंट है। ये क्या कहते हैं कि अच्छा, ये जो फिलिप्स कर्व है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ फिलिप्स कर्व, ये फिलिप्स कर्व है। ये क्या कहते हैं कि ये जो महंगाई है कुछ हद तक अगर इन्फ्लेशन यानी महंगाई कुछ हद तक अगर रहती है तो बेरोजगारी देखो कहाँ रहेगी, है ना। अब ये क्या कहते हैं कि अगर महंगाई को तुम घटा दोगे, दूसरे कलर से लेता हूं मैं, ठीक है, अगर महंगाई को आप कम कर दोगे, महंगाई कम यानी कि ये इन्फ्लेशन, और मैं इसको यहां लेके आ जाता हूं, महंगाई को अगर कम कर दोगे ये कहते हैं, तो बेरोजगारी आपकी कहां चली जाएगी, यहां चली जाएगी। ये कहते हैं कि महंगाई अगर आप बढ़ाओगे बढ़ाओगे, महंगाई अगर आपका बढ़ गया, मैं फिर से दूसरा कलर ले लूं, ठीक है, महंगाई अगर आपका बढ़ गया तो आपकी बेरोजगारी कम हो जाएगी। तो महंगाई अगर बढ़ती है तो बेरोजगारी क्या होगी, कम होगी। तो फिलिप साहब क्या कहते हैं कि इन्फ्लेशन जो है ना, इन्फ्लेशन जो है ना वो <clears throat> ठीक है, वो क्या है, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनेट टू अनएम्प्लॉयमेंट। ध्यान रखिएगा, डायरेक्टली प्रोपोर्शनेट नहीं है, इनडायरेक्टली अनप्रोपोर्शनेट, इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है। यानी कि इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो इन्फ्लेशन अगर बढ़ा तो बेरोजगारी घटा, और इन्फ्लेशन अगर घटा तो बेरोजगारी बढ़ा। ये बात कौन कहता है, फिलिप साहब। लेकिन इसकी एक, अब आप बोलेंगे सर तो इन्फ्लेशन 25% रहने दो, नहीं, अप टू सर्टेन लेवल यानी कि लगभग 6% तक ये एक्सेप्टेबल है, यानी कि 6-7% तक अगर इन्फ्लेशन है डेवलपिंग कंट्री में, डेवलपिंग कंट्री में, तो इसका मतलब है, इसका मतलब है कि सही है, मतलब कि चीज़ें सही चल रही हैं। अब इसको अगर मैं अपने तरीके से समझाऊं, जिसको बोलते हैं कि मेरा विकास साइकिल से, तो विकास साइकिल से कैसे समझाता हूं वो मैं आपको बताता हूं। देखो मैं इसको थोड़ा सा मिटाने की कोशिश करता हूं, ठीक है, मैं थोड़ा सा मिटाने की इसको कोशिश करता हूं ये। और इन्फ्लेशन आप देख लीजिएगा इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनेट है, ठीक है ना, इनडायरेक्टली क्या है, प्रोपोर्शनेट है, ये बात भी आप देख लीजिएगा। और मैं थोड़ा सा अपने साइकिल से इसको बताने की कोशिश करता हूं, और मेरा साइकिल आप बड़ा गौर से समझिएगा। इन्फ्लेशन शुरू कर रहा हूं तो इन्फ्लेशन से ही बात करते हैं। देखो ये इन्फ्लेशन है और इन्फ्लेशन, अरे यार क्या, ये इन्फ्लेशन है और इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है। तो इन्फ्लेशन अगर बढ़ा हुआ है तो क्यों बढ़ा हुआ है? तो इसलिए बढ़ा हुआ है क्योंकि यहां पर देखो डिमांड बढ़ा हुआ है। तो अगर डिमांड बढ़ा हुआ है तो डिमांड किस लिए बढ़ा हुआ है? तो डिमांड इसलिए बढ़ा हुआ है क्योंकि लोगों के जेब में पैसा है, मनी है, लोगों के जेब में पैसा है। तो अगर लोगों के जेब में पैसा है तो किस लिए पैसा है? क्योंकि लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट है, यानी कि लोगों के पास रोजगार है। और लोगों के पास रोजगार है तो किस लिए रोजगार है? क्योंकि देश की इकोनॉमी, देश की जो इकोनॉमी है, इकोनॉमी है वो बेहतर स्थिति में है। देश की इकोनॉमी क्या है? बेहतर स्थिति में है। तो देश की इकोनॉमी अगर बेहतर स्थिति में होगा तो इसका मतलब डिमांड क्या है? बढ़ा हुआ है। तो डिमांड अगर बढ़ा हुआ है और देश की इकोनॉमी बेहतर स्थिति में है तो इसका मतलब होगा कि इन्फ्लेशन क्या हो जाएगा? बढ़ा हुआ रहेगा। बड़ा ध्यान से आप समझिएगा और इस पूरे को आप एक बार अपने तरीके से भी, ठीक है, थोड़ा सा देखने की कोशिश कीजिएगा क्या है उसको समझाता हूं फिर से मैं। <clears throat> अगर इकोनॉमी अच्छा, कहीं से भी ले लो इस पूरे में कहीं, अगर इकोनॉमी अच्छा है तो इसका मतलब है कि इकोनॉमी में क्या होगा? एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा, यानी कि नौकरी। यह है नौकरी बेटा, नौकरी, एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा अगर अर्थव्यवस्था अच्छा है तो। अर्थ अर्थव्यवस्था, अगर अर्थव्यवस्था अच्छा है किसी देश का तो नौकरी मिलेगी, और अगर नौकरी मिलेगी तो लोग बाजार जाएंगे, एकदम बाजार जाएंगे, क्योंकि पैसा है लोगों के पास। बाजार, पैसा, मनी प्लस मार्केट, यानी कि एम एंड एम। बाजार जाएंगे क्योंकि लोगों के पास पैसा है, और जब बाजार जाएंगे तो मांग क्रिएट होगा, यानी कि डिमांड बनेगा, और डिमांड बनेगा तो इसका मतलब है कि महंगाई, आपने पढ़ा ना कि डिमांड से महंगाई बढ़ता है, तो डिमांड बढ़ेगी तो महंगाई, इन्फ्लेशन बढ़ेगा। और ये मेरा साइकिल है, ध्यान रखिएगा बहुत अच्छे तरीके से कि अगर इकोनॉमी अच्छी है तो इसका मतलब है कि आपको रोजगार मिलेगा, और रोजगार अच्छी है तो इसका मतलब है कि आपको पैसा मिलेगा, पैसा मिलेगा तो आप बाजार जाएंगे, और बाजार जाएंगे तो कोई ना कोई सामान खरीदेंगे तो उस सामान का डिमांड बढ़ जाएगा, और जब डिमांड बढ़ जाएगा तो उस सामान की कीमत बढ़ जाएगी, और कीमत बढ़ी हुई इसका मतलब इकोनॉमी बढ़िया है अप टू सर्टेन लेवल। और इस पूरे चेन में, इस पूरे जो चेन है इसमें किसी को भी ब्रेक कर दे तो सब गड़बड़ हो जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे, जैसे देखना, अगर डिमांड नीचे आ गया, डिमांड नीचे आ गया यानी कि मांग नहीं है, तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब लोगों के पास जेबी में पैसा नहीं है, पैसा मनी मैंने कहा था, लोगों के पास पैसा नहीं, इसका मतलब क्या है कि इकोनॉमी अच्छी नहीं है, यानी कि रोजगार लोगों के पास नहीं है, और रोजगार लोगों के पास नहीं है इसका मतलब देश की इकोनॉमी अच्छी नहीं है, तो देश की इकोनॉमी अच्छी नहीं है, डिमांड नहीं है, तो इन्फ्लेशन भी गिरा हुआ रहेगा। कोई भी एक चेन अगर आप चेंज कर देते हैं तो पूरा का पूरा जो ये सर्कल है, पूरा का पूरा जो ये इकोनॉमी का कहानी है, ये चेंज हो जाएगा। समझ में आया? तो फिलिप्स साहब कहते हैं कि इन्फ्लेशन कुछ हद तक अच्छा है, और ये बात आप देख रहे हैं फिलिप्स कर्व से कि अगर इन्फ्लेशन, मैं यहाँ पे अगर पॉइंट भी नोट कर दूं, तो अगर इन्फ्लेशन यहाँ पे चार परसेंट था तो बेरोजगारी दर यहाँ पे कह देता हूं मैं छह परसेंट था बेरोजगारी दर। लेकिन जैसे ही इन्फ्लेशन को आपने छह परसेंट करने की कोशिश की, बेरोजगारी दर घट करके तीन परसेंट हो गया। और इन्फ्लेशन जैसे ही छह से सात हुआ, एग्जाम्पल, बेरोजगारी दर दो से तीन से क्या हो गया, दो हो गया। लेकिन एक हद तक ही ये काम करेगी, उससे ऊपर नहीं, क्योंकि उससे ऊपर तो देश का इकोनॉमी खराब हो जाएगा। तो इसको आप जरूर बना लीजिएगा, इसको बना लीजिएगा तो आपको पूरा इन्फ्लेशन और पूरी इकोनॉमी समझ में आ जाएगी, ये साइकिल। और ये फिलिप साहब का है, तो ये फिलिप साहब का भी जरूर देखिएगा, बता दीजिएगा कि इनवर्स रिलेशन बिटवीन क्या बोलते हैं, इन्फ्लेशन एंड अनएम्प्लॉयमेंट, ठीक है ना, ये बात मैंने लिखा भी है, ध्यान रखिएगा। और अगर सिंपल तरीके से पूछे तो फिलिप्स कर्व क्या बताती है, तो महंगाई और बेरोजगारी के बीच में संबंध बताती है। पक्का? आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। और आगे हमारा कुछ पॉइंट आता है जिसको रिसेशन और डिप्रेशन जैसे पॉइंट्स की बात हम लोग यहाँ पे करते हैं। तो रिसेशन में क्या-क्या होता है, यानी मंदी में क्या होता है वो देखते हैं, और डिप्रेशन में क्या होता है वो देखते हैं। देखिए मंदी में क्या होगा कि डिमांड गिरेगा, और डिप्रेशन में क्या होगा कि डिमांड बहुत कम रहेगा। मंदी में क्या होगा कि इन्फ्लेशन कम रहेगा, यानी कि महंगाई कम रहेगी, तो इन्फ्लेशन यहाँ पे और ज़्यादा कम रहेगा डिप्रेशन में। अनएम्प्लॉयमेंट रेट यानी कि बेरोजगारी बढ़ेगी मंदी में, अनएम्प्लॉयमेंट रेट यहाँ भी बहुत ज़्यादा रहेगा। इंडस्ट्री जो है ना अपना पैसा कट करेगा, यानी कि वेतन छटनी वटनी करना शुरू करेगा, ठीक है ना। तो रिसेशन और डिप्रेशन एक जैसी चीजें ही हैं, तो फिर अंतर क्या है? तो रिसेशन और डिप्रेशन में एक सबसे बड़ा अंतर यह है कि रिसेशन के एक्सट्रीम फॉर्म को डिप्रेशन कहते हैं।
रिसेशन के एक्सट्रीम फॉर्म को डिप्रेशन कहते हैं। यानी कि मैं अगर इसको फिर से एक पूरा का पूरा का पूरा आ, क्या बोलते हैं इकोनॉमी के साइकिल से समझाने की कोशिश करूं तो मैं अभी आपको तुरंत समझा देता हूं, ठीक है। और बड़े गौर से आप समझिएगा। हमने आपको क्या कहा था, मंदी में क्या क्या होगा, और कोई एक पॉइंट ले लेते हैं। मैंने कहा था मंदी है, मंदी है इसका मतलब डिमांड गिरा हुआ है, डिमांड गिरा हुआ है। तो अगर डिमांड गिरा हुआ है तो इसका मतलब है कि लोगों के पास पैसा नहीं है, लोगों के पास पैसा नहीं है यानी कि मांग नहीं है, तो पैसा नहीं है तो यानी कि रोजगार एम्प्लॉयमेंट नहीं है, एम्प्लॉयमेंट नहीं है, रोज लोगों के पास एम्प्लॉयमेंट नहीं रहेगा। और एम्प्लॉयमेंट नहीं है इसका मतलब क्या है कि आपकी इकोनॉमी अच्छी नहीं है, आपकी इकोनॉमी अच्छी नहीं है। और अगर आपकी इकोनॉमी अच्छी नहीं है तो 100% है कि आप इन्फ्लेशन को नहीं बढ़ा पाएंगे, इन्फ्लेशन भी क्या होगा, कम रहेगा क्योंकि डिमांड कम है। ये आपका रिसेशन, मंदी, इन्फ्लेशन कम रहेगा, डिमांड कम रहेगा, बेरोजगारी दर बढ़ी रहेगी यानी कि एम्प्लॉयमेंट कम रहेगा। और अगर अनएम्प्लॉयमेंट कहेंगे तो बढ़ा रहेगा, इसको अनएम्प्लॉयमेंट अगर लिख दे तो बढ़ा है और एम्प्लॉयमेंट है तो कम है। और इकोनॉमी कैसी रहेगी, खराब रहेगी। क्यों? क्योंकि इंडस्ट्री जो है ना प्राइस कट करेगा। ये मंदी के कैरेक्टर हैं और इसको या रट्टा नहीं मारना है, ये बस कोई एक आपको मिल जाना चाहिए, कोई एक कि डिमांड क्या रहेगा, कम रहेगा तो लो भैया अब नचा देंगे हम। डिमांड कम रहेगा इसका मतलब इन्फ्लेशन कम रहेगा क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं है। इन्फ्लेशन कम है इसका मतलब है कि रोजगार नहीं है, रोजगार नहीं है तो इसका मतलब देश की इकोनॉमी अच्छी नहीं है। और यही बात अगर लगातार कुछ सालों तक रह जाए तो वो डिप्रेशन हो जाता है, अवसाद की स्थिति बोलते हैं इसको। अगर मंदी लगातार कुछ समय तक रह जाए तो इसको अवसाद की स्थिति कहते हैं। और अमेरिका का द ग्रेट डिप्रेशन जो 1929 में आया था, ये दुनिया का सबसे महान मंदी कहा जाता है। यूएसए का महान डिप्रेशन यूएसए 1929, और ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये रिसेशन है, ठीक है। तो इस साइकिल को जरूर ध्यान में रखना। और साइकिल का एक भी चेन, एक भी ब्लॉक अगर आपको समझ में आता है तो सारे ब्लॉक अपने आप क्रिएट हो जाएंगे, और एक ब्लॉक में भी गड़बड़ी होगा तो वो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। और स्टैगफ्लेशन की जो स्थिति हमने बताया उसमें यही गड़बड़ी होता है। क्या गड़बड़ी होता है कि मंदी भी होती है, ये सारा चीज काम कर रहा है और इन्फ्लेशन बढ़ा हुआ है स्टैगफ्लेशन में, यानी कि ये ये सब चीज है, मंदी है, मंदी है, रिसेशन है, और प्लस में क्या हुआ हुआ है, महंगाई है।
मतलब इसको इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं कि एक तो करेला और दूजा नीम चढ़ा। कैसे? देखो, पांच रुपया का बिस्किट का पैकेट हमको खरीदा नहीं जा रहा था, इतना मंदी है क्योंकि लोगों के पास पैसा नहीं है। अब क्या किया इंडस्ट्री ने, और महंगाई कर दिया। और ये बात अभी आप लोगों ने कोरोना के समय में देखा था। हालांकि अपने देश स्टैगफ्लेशन की स्थिति में नहीं आया क्योंकि बहुत बड़ा इकोनॉमी है और भारत जैसे इकोनॉमी को आ, आ, रोक जाना, भारत जैसे इकोनॉमी में प्रॉब्लम आ जाना पूरे दुनिया की इकोनॉमी को क्रैश होने में बिल्कुल नहीं रोकेगा। इसलिए क्योंकि भारत पीपीपी के आधार पर दुनिया का तीसरा बड़ा इकोनॉमी है और एक्सचेंज रेट के आधार पर यानी जीडीपी के आधार पर दुनिया का सातवां बड़ा इकोनॉमी है। और इतने बड़े इकोनॉमी का क्रैश हो जाना या इतने इतने बड़े इकोनॉमी में बहुत बड़ा मंदी आ जाने का मतलब ये है कि बगल में चाइना में मंदी आएगा, अमेरिका में, ब्रिटेन में, फ्रांस में, सब में मंदी आ जाएगा, क्योंकि ये सब डायरेक्टली इनडायरेक्टली भारत से जुड़ा हुआ है। तो भारत को इकोनॉमी को बचाने के लिए सब जो है ना परेशान हो जाएगा, क्योंकि भारत की इकोनॉमी को बचाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो हम क्रैश हो जाएंगे। भारत अब दुनिया में ऐसे स्थिति में आ गया है जहां पे इसकी इकोनॉमी का हिलना दुनिया के बहुत सारे इकोनॉमी में परेशानी खड़ा करने के लिए काफ़ी होगा। तो अब दुनिया जो है ना भारत जैसे देशों की इकोनॉमी को बचाने के लिए काम करेगा, उसको डुबाने के लिए कम काम करेगा। कोशिश तो करेगा लेकिन कम काम करेगा। हाँ, तो डुबाएगा किसके इकोनॉमी को? तो डुबाने का काम करेगा वही वेनेजुएला जैसे इकोनॉमी को, कोंगो, इसके जैसे इकोनॉमी को, ठीक है, आपको डुबाने का काम करेगा। पक्का ना? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अगला पॉइंट है कि गवर्नमेंट के क्या स्टेप होते या होने चाहिए अगर इन्फ्लेशन है तो। तो गवर्नमेंट को टैक्स के रेट में कट करना चाहिए। टैक्स के रेट कम करने से क्या होगा कि मार्केट में पैसा आ जाएगा। मार्केट में पैसा लाना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। उसके बाद सप्लाई मनी, मार्केट में पैसा सप्लाई करना होगा। कैसे सप्लाई? या तो डेफिसिट फाइनेंसिंग, पैसा छाप करके। पैसा छापना तो अच्छा प्रैक्टिस नहीं माना जाता है, क्योंकि पैसा छापने के चक्कर में वेनेजुएला का ये हाल हुआ है या दुनिया के और भी कंट्रीज़ का ये हाल हुआ है, ठीक है। पैसा छापना अच्छा प्रैक्टिस नहीं माना जाता है, लेकिन हाँ, सप्लाई कैसे करेगा मार्केट में, तो किसी न किसी जैसे इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करेगा। तो अगर इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट करता है गवर्नमेंट तो उसमें क्या होगा, उसमें छड़, सीमेंट, बालू, मजदूर, मिस्त्री सारे कुछ लगना शुरू हो जाएगा और सबके हाथों में पैसा जाना शुरू हो जाएगा, लोग मार्केट आना शुरू करेंगे और इकोनॉमी चल जाएगा, ठीक है। या फिर गवर्नमेंट एक्सपेंस जो है ना इंक्रीज होगा, ये वही बात है। सैलरी और वेजेज इंक्रीज कर दे गवर्नमेंट, अपने एम्प्लॉय को, अपने पेंशनर को सैलरी और वेजेज इंक्रीज कर दे तो पेंशनर मार्केट में आएगा, एम्प्लॉय मार्केट में आएगा, सामान खरीदेगा, उस सामान की डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ने से वो फैक्ट्री चलने लगेगा, फैक्ट्री चलेगा तो रोजगार उत्पन्न हो जाएगा और रोजगार उत्पन्न हो जाएगा तो इकोनॉमी का साइकिल चलना शुरू हो जाएगा।
कीन्स ने कहा था गड्ढा खोदो और गड्ढा भरो। अगर आ, देश में रिसेशन या डिप्रेशन जैसी स्थिति है तो कीन्स ने क्या कहा था, गड्ढा खोदो और गड्ढा भरो। इसका मतलब क्या होता है मालूम है? इसका मतलब ये होता है कि बिना मतलब के काम करवाओ। बिना मतलब के काम का मतलब कि तुम काम में लगा दो। काम में जब लगा दोगे ना तो क्या होगा कि मजदूर काम करेंगे, तुम उसको मजदूरी दोगे, वो बाहर जाएंगे, आटा खरीदेगा, चावल खरीदेगा, अपने बच्चों के लिए कपड़ा खरीदेगा, जूता खरीदेगा, किताब कॉपी कलम, स्कूल का फी भरेगा, ये सब करना शुरू करेगा। तो जैसे ही ये सब करना शुरू करेगा मजदूर, और मजदूरों के हाथ में लगातार पैसा आ रहा है, तो फिर स्कूल चलना शुरू हो जाएगा, ट्यूशन वाले को पैसा मिलना शुरू हो जाएगा, आटा खरीदेगा तो फ्लोर मिल जो है ना वो चलना शुरू हो जाएगा, कपड़े खरीदेंगे तो टेक्सटाइल मिल के ऊपर काम करना शुरू हो जाएगा, और फिर वो सारे मिल उत्पादन के लिए रोजगार देना शुरू कर जाएगा, तो वहां पर रोजगार लग जाएगा, फिर उसको पैसा मिलना शुरू हो जाएगा, तो वो फिर मार्केट में आएगा, यही काम करेगा और साइकिल इकोनॉमी का चलने लगेगा। बात समझ में आ रहा हो? इकोनॉमी के साइकिल एक दूसरे से क्या है, इंटरलिंक है, एक भी चैन ब्लॉक होता है पूरा का पूरा इकोनॉमी में समस्या शुरू हो जाती है। ठीक है ना। चलिए आगे, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है कि अपने देश में करेंसी का डिवोल्यूशन कितने बार हुआ है, तो मात्र तीन बार अपने देश में करेंसी का डिवोल्यूशन हुआ है। ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ उनचास, छियासठ, इक्यानवे, याद रख लीजिएगा, उन्नीस सौ उनचास, छियासठ और इक्यानवे, तीन बार ही अपने देश में करेंसी का डिवोल्यूशन हुआ है। पॉइंट यह कि करेंसी का डिवोल्यूशन होने से होता क्या है और करेंसी का डेवोल्यूशन होता क्या है, तो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में यानी कि इंटरनेशनल, इंटरनेशनल जो मार्केट है उस मार्केट में आपके करेंसी की वैल्यू, करेंसी की वैल्यू क्या हो जाएगी, वैल्यू कम हो जाएगी, कम करना। और इससे क्या होगा, इससे क्या होगा कि आपका एक्सपोर्ट इंक्रीज होगा और इंपोर्ट क्या होगा, डिक्रीज होगा। और चाइना इसमें एक्सपर्ट है, डिवेल्युएशन ऑफ करेंसी में चाइना बहुत एक्सपर्ट है। नहीं तो चाइना की इकोनॉमी जितनी बड़ी है उसकी करेंसी बहुत मजबूत होनी चाहिए, लेकिन जानबूझकर अपनी करेंसी को इंटरनेशनल मार्केट में वो कमज़ोर रखता है, डिवेल्युएट रखता है, जहाँ ताकि उसका जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ा रहे और इंपोर्ट कम रहे। और आप जानते हैं कि चाइना एक्सपोर्ट जनरेटेड, जनरेटेड अभी जो है ना, आ, क्या बोलते हैं, कंट्री बन गया है, क्योंकि कंज्यूम उसके देश में आबादी है, मानता हूँ भारत से ज़्यादा आबादी है, तो कंज्यूम जनरेटिंग कंट्री से वो एक्सपोर्ट जनरेटिंग कंट्री की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है। और आप जानते हैं कि चाइना कितना ज़्यादा एक्सपोर्ट कर रहा है। हमारा जो देश है एक्सपोर्ट करता है, लेकिन हमारा सबसे ज़्यादा खपत के आ, का जो है ना इकोनॉमी है, क्योंकि हमारे देश की आबादी इतना ज़्यादा है कि अपना खपत छोड़ो, दुनिया का सारा का ध्यान अपने देश की तरफ रहता है और सब आकर के यहाँ पे आईफोन और ये और वो फैक्ट्री लगाना चाहता है, क्योंकि यहाँ पे खपत बहुत ज़्यादा है। ठीक है ना, समझ में आ गया। तो ये बात है डिवोल्यूशन ऑफ मनी से क्या होता है, करेंसी से क्या होता है, तो निर्यात में बढ़ोतरी होती है और आयात में कमी होती है। ठीक है, चलिए आगे, मुद्रास्फीति का प्रभाव क्या पड़ता है, किस पे क्या प्रभाव पड़ेगा? तो देखो मुद्रास्फीति का प्रभाव, जो उधार देने वाला है, उधार देने वाला लेंडर यानी क्रेडिटर, वो सफर करेगा, वो नुकसान में रहेगा। उधार लेने वाला बेनिफिट रहेगा। डिमांड क्या रहेगा, बढ़ा रहेगा, तभी तो मुद्रास्फीति। सप्लाई कम रहेगा, परचेजिंग पावर कैपेसिटी कम रहेगा, सेविंग यानी कि बचत कम रहेगा, खर्चे बढ़ा रहेगा, इंपोर्ट कम होगा, एक्सपोर्ट बढ़ा रहेगा, बेरोजगारी यानी कि रोजगार कम रहेगा, ठीक है, शॉर्ट रन में, और कर बढ़ेगा, कर बढ़ेगा, बिजनेस बिजनेसमैन बेनिफिट में रहेगा, फार्मर बेनिफिट में रहेगा, इन्वेस्टर बेनिफिट में रहेगा, पेंशनर नुकसान में रहेगा या पेंशनर जैसा कोई भी फिक्स्ड इनकम वाला नुकसान में रहेगा, ठीक है। और इसको अगर समझना है तो ये बड़ा आसान है। क्या आसान है? देखो, कोई भी जो फिक्स्ड इनकम वाला है उसका तो फिक्स इनकम है, मान के चलो दो हज़ार रुपया मिलता है तो दो हज़ार रुपया उसको मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर महंगाई बढ़ गई तो जो दो हज़ार में वो दो बोरा दो बोरा चावल लाता था, अब वो दो दो हज़ार रुपया में एक बोरा चावल लाएगा, तो फिक्स्ड इनकम वाला का क्या हो गया, नुकसान हो गया। बिजनेसमैन फायदे में रहेगा। क्यों बिजनेसमैन फायदे में रहेगा? दो तीन तरीके हैं। पहला कि उसका पुराना स्टॉक का, पुराना माल का कीमत क्या हो जाएगा, कीमत क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, बढ़ जाएगा, तो ये फायदा हो जाएगा, क्योंकि सौ रुपया में खरीदा था, एक सौ बीस में बेचेगा, एक सौ पचास में बेचेगा, ठीक है। और बिजनेसमैन को ऐसे भी प्रॉफिट होता है, बिजनेसमैन नुकसान में नहीं रहता है, ठीक है ना। टैक्सेशन गवर्नमेंट इंक्रीज कर देगी टैक्स, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट क्या रहेगा, increase, employment employment short term के लिए इंक्रीज रहेगा, लॉन्ग टर्म के लिए तो एम्प्लॉयमेंट का हालत खराब ही रहेगा, ठीक है ना। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है जो मुद्रास्फीति का प्रभाव आपके सामने में दिखाई दे रहा है कि क्या प्रभाव होता है मुद्रास्फीति का आपकी इकोनॉमी पे और इकोनॉमी के अलग-अलग सेक्टर्स पे, ठीक है। चलिए आगे, अगला पॉइंट यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा, जो मैंने पहले बताया वही बात यहाँ पे है। मुद्रास्फीति के दौरान कर की दरों में क्या होता है, वृद्धि हो जाती है, ताकि मुद्रास्फीति कम हो जाए, क्योंकि आप जानते हैं टैक्स इंक्रीज होगा तो इन्फ्लेशन डिक्रीज, और टैक्स डिक्रीज होगा तो इन्फ्लेशन इंक्रीज। ये बात मैंने आपको बता दिया है डिमांड पुल इन्फ्लेशन के समय में, एक बार देख लीजिएगा। खुले बाजार में सरकारी प्रतिभूति को बेचना और खरीदना, इससे क्या होगा, अगर प्रतिभूति को बेचता है, प्रतिभूति का मतलब होता है बॉन्ड पेपर, अगर मार्केट में बॉन्ड पेपर बेचता है सरकार तो इसका मतलब है कि बाजार से पैसा निकालना चाहता है। कैसे, ये मान के चलो कि ये प्रतिभूति है तो इसको बेचे तो इसके बदले में सरकार को क्या मिलेगा, पैसा, तो पैसा सरकार अपने पास ले लेगा तो मार्केट से पैसा निकाल लेगा।
लेकिन जब प्रतिभूति को खरीदेगा गवर्नमेंट, खरीदेगा, आपसे खरीद लिया, तो इसका मतलब मार्केट में पैसा वो डालेगा। तो प्रतिभूतियों का बेचने का मतलब होता है कि इन्फ्लेशन कम होगा, और प्रतिभूति अगर खरीदता है तो इन्फ्लेशन बढ़ जाएगा। इसको अच्छे तरीके से समझिएगा और आगे हम और आपको समझाएंगे भी, ठीक है। वस्तुओं की पर्याप्त मांग की कमी के कारण उत्पादन और रोजगार में कमी, हाँ ठीक है। डिमांड ही नहीं है तो डिमांड नहीं होगा तो उत्पादन नहीं होगा, क्योंकि आप जानते हैं डिमांड नहीं होगा तो आपकी इकोनॉमी की स्थिति खराब है, उत्पादन नहीं होगा तो रोजगार भी नहीं मिलेगी, सिंपल है। डिमांड ही नहीं है ना, जैसे इसको भी साइकिल बनाए थे, पहले ही बनाया हूँ। डिमांड मैंने क्या कहा, कोई एक पकड़ लो, डिमांड क्या, डिमांड की क्या कह रहा है, कमी। क्या होगा डिमांड की कमी से? डिमांड की कमी है, इसका मतलब क्या है कि मार्केट में पैसा नहीं है, मनी नहीं है, मनी नहीं है तो इसका मतलब है कि जो उद्योग है, इकोनॉमी है, वो क्या होगा, नीचे रहेगा। तो उद्योगपति क्या करेगा, अपना उत्पादन नहीं करेगा, यानी कि प्रोडक्शन नहीं करेगा, जो पहले से है वही नहीं खपत हो रहा है, प्रोडक्शन नहीं करेगा, तो इन्फ्लेशन भी क्या रहेगा, लोअर रहेगा, ठीक है। तो जब इस तरीके से आपको करना आ जाए तो इसका मतलब है कि इन्फ्लेशन और इकोनॉमी को आप अच्छे तरीके से समझ जाते हैं। मुद्रा का मूल्य गिर जाता है, ये बात तो हमने आपको पहले ही बताया, ठीक है ना, और कीमतें बढ़ जाती है। चलिए, तो ये इन्फ्लेशन के बारे में हम लोगों ने बहुत सारी बातें आपके साथ किया है इन्फ्लेशन को लेकर के, तो इसको आप अच्छे तरीके से समझिएगा। इन्फ्लेशन में सबसे पहले मैंने क्या बताया, इन्फ्लेशन क्या है, तो एक कीमतों में वृद्धि है। फिर हमने आपको क्या बताया कि इन्फ्लेशन के आ, क्या रीज़न है, तो हमने डिमांड पुल बताया बहुत अच्छे तरीके से, फिर हमने कॉस्ट पुश बताया बहुत अच्छे तरीके से। उसके बाद फिर हमने आपको क्या बताया कि इन्फ्लेशन के अलग अलग टाइप्स है, जैसे लो इन्फ्लेशन जिसको हम क्रीपिंग इन्फ्लेशन भी कहते हैं, फिर हमने वॉकिंग इन्फ्लेशन की बात की, आ, उसके बाद फिर हमने हाइपर इन्फ्लेशन तक की बात की, बॉटलनेक इन्फ्लेशन की बात की, हमने कोर इन्फ्लेशन की बात किया, ये सारी बातें हम लोगों ने यहाँ पे किया। फिर रिसेशन की बात की, फिलिप्स कर्व की बात किया, स्टैगफ्लेशन की बात किया, ये सारी बातें किया है। ये सारे एग्जाम का क्वेश्चन है, तो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप एक बार देखिएगा, इसको आप एक बार क्वेश्चन लगाइए, आपके सारे क्वेश्चन यहाँ से बनते हुए नजर आएंगे। तो thank you, thank you very much.